हेलो हेलो हेलो, कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों? मेरा नाम हेमंत सिंघल है और pw के JEE Challengers चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे Newton laws of motion. Newton laws of motion के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उसके बेसिस पे हम अच्छे सवाल करेंगे, उन कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे। Newton laws of motion जो है हमारे लिए बहुत ही बहुत ही फंडामेंटल चैप्टर है और ये जो चैप्टर है ये इसके बेसिस पे मैकेनिक्स वन और बाकी सारे चैप्टर में बहुत सारे सवाल आते हैं। तो ये चैप्टर अच्छे से सीखना हमारे एग्जाम में परफॉर्मेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत ही आसान सा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ करना नहीं होता है, बट इसके कुछ अच्छे सवाल हम आपके लिए लेके आए हैं और उनको हम साथ में सॉल्व करेंगे, सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो चालू करने से पहले थोड़ा सा मैं अपने बारे में बता दूं बच्चों। मेरा नाम हेमंत सिंघल है, मैंने खुद ने JEE क्लियर करी थी, JEE 2002 वाली, ठीक है, आज से 20 साल पहले। और उस समय मेरी JEE में बासठ रैंक आई थी, 62 रैंक आई थी एडवांस में, मेंस में मेरी आई थी सत्तर रैंक आई थी, करीब नहीं एग्जैक्टली सेवेंटी रैंक आई थी। डूंगरा राम चौधरी के बैच का हूँ मैं। उस साल डूंगरा राम चौधरी ने टॉप किया था, मेरे साथ वो आईआईटी कानपुर में था, मेरा बैचमेट था। और उसके बाद JEE निकालने के बाद, आईआईटी करने के बाद कई साल मैंने सॉफ्टवेयर में काम किया, कई साल से मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, आप जैसे अच्छे बच्चों को पढ़ाने का मुझे मौका मिला है। ठीक है बच्चों, तो I consider myself as a physics student. मैं खुद को physics स्टूडेंट मानता हूँ। Physics, जिस दिन मुझे physics में कुछ नया सीखने को मिल जाए, कुछ नए सवाल करने को मिल जाए, तो वो एक बहुत ही अच्छा दिन होता है। ठीक है बच्चों, तो मैं हेमंत सिंघल हूँ। आप जो चैनल देख रहे हैं उसका नाम है PW Challengers, sorry JEE Challengers by PW, और हम चालू करेंगे आज Newton laws of motion. ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस इसमें हम, जो है जो भी एनएलएम पढ़ने वाले हैं। एनएलएम में क्या होता है, कुछ फोर्सेज होते हैं। कौन कौन से फोर्सेज होते हैं? ग्रेविटी होती है, normal होता है, Tension होता है, ठीक है, और फ्रिक्शन होता है, और spring force होता है। तो इनके बेसिस पे जो सवाल है, इनमें कुछ अलग-अलग जो टॉपिक्स हैं उनको मिला के जो सवाल करेंगे उनको हम साथ में करने वाले हैं। उसके अलावा हम कंस्ट्रेंट मोशन, कंस्ट्रेंट मोशन के बाद भी सवाल थोड़े बहुत करेंगे। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं। लेवल जो है एकदम से नहीं बढ़ाएंगे, हम आराम से बढ़ाएंगे। तो एक बहुत ही सिंपल थ्योरेटिकल क्वेश्चन आपके सामने एक हजार रुपए के लिए ये रहा। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है बच्चों, क्वेश्चन पढ़ते हैं सबसे पहले। Find reaction pair force for the given force. क्या कहा गया है? Find reaction pair force for the given force. ठीक है, तो हमें, हमें, हमा, हमें दिया गया है फोर्स एम जी। ठीक है, तो पहले ये फिगर समझने की कोशिश करते हैं। तो ये हमारे पास फिगर में तीन चीजें हैं। फिगर में एक हमारी धरती माता है अर्थ, ठीक है। उसके अलावा एक टेबल है, this is called a table, ऐसी दिखती है टेबल, हाँ हाँ हाँ, और एक ये क्या है, बुक है, ठीक है। तो ये जो तीन बॉडी का जो हमारा सिस्टम है, इसमें एक बॉडी पे हमें ये फोर्स जो है दिखाया गया है कि mg फोर्स लग रहा है, इसका हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ रिएक्शन फोर्स बताना है। हमें क्या करना है, इसका रिएक्शन फोर्स बताना है। तो बहुत ही आसान सवाल है, mg नीचे लग रहा है तो इसका रिएक्शन जो होगा वो नॉर्मल होगा ऊपर की ओर, ठीक है बच्चों। तो जिन लोगों ने ये नहीं किया, जिन्हें सही आंसर पता है, बहुत अच्छा, पर कई अच्छे बच्चे इसमें गलती करते हैं, ये इसका रिएक्शन फोर्स नहीं होगा। mg जो नीचे लग रहा है उसका रिएक्शन फोर्स नॉर्मल ऊपर नहीं होगा। न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता है कि अगर बॉडी ए बॉडी बी पे फोर्स F लगा रही है, ठीक है, तो इसका मतलब है उसी समय एग्जैक्टली साइमल्टेनियसली बॉडी बी भी बॉडी ए पे अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स F लगा रही है। This is Newton third law. Newton third law क्या कहता है बच्चों कि अगर ए बी पे फोर्स लगा रहा है तो बी भी ए पे फोर्स लगा रहा है, इक्वल एंड अपोजिट, और ये दोनों फोर्सेस जो होते हैं उनको हम एक्शन रिएक्शन पेयर कहते हैं, ठीक है। तो बॉडी अगर हमारी ए क्या है, एम जी, ये मान लेते हैं हम, बॉडी ए क्या है, बुक, इस पे एम जी कौन लगा रहा है, कौन इस पे एम जी लगा रहा है, इस पे एम जी लगा रही है हमारी धरती माता अर्थ लगा रही है, ठीक है। तो बॉडी बी क्या हुई, बॉडी बी हुई अर्थ, ठीक है। दूसरी काम की चीज, दूसरी काम की चीज क्या है बच्चों कि एक्शन रिएक्शन फोर्स जो है डिफरेंट बॉडीज पे लगते हैं। एक्शन रिएक्शन फोर्स जो है वो डिफरेंट बॉडीज पे लगते हैं। एमजी का रिएक्शन एन नहीं हो सकता है क्योंकि एमजी और एन जो है एक ही बॉडी पे लग रहा है। एमजी फोर्स कौन लगा रहा है, अर्थ लगा रही है। एमजी फोर्स लगा कौन रहा है, अर्थ लगा रही है, तो इसका रिएक्शन किस पे लगेगा, जो ओरिजिनल फोर्स लगा रही है, मतलब दोनों साइमल्टेनियसली लगा रहे हैं पर हमने इसको ओरिजिनल बोल दिया। तो अगर एमजी अर्थ लगा रहा है तो इसका रिएक्शन फोर्स जो होगा वो अर्थ पे लगेगा। बॉडी ए बी पे फोर्स लगा रही है, बॉडी ए बी पे फोर्स लगा रही है, तो बॉडी बी ए पे फोर्स लगाएगी। तो एमजी अगर अर्थ की वजह से लग रहा है तो अर्थ पे जो है एमजी लगेगा, किधर लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में, ऊपर की ओर लगेगा, और उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, बराबर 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 फोर्स लगेगा। वो कितना लगेगा, एमजी लगेगा। आ रही बात समझ में? तो इस फोर्स का रिएक्शन फोर्स जो होगा वो अर्थ पे लगेगा। इसका मतलब अर्थ जो है, हमारी जो अर्थ है वो उसको बुक ऊपर खींच रही है, और किस फोर्स से खींच रही है, एमजी के बराबर फोर्स से खींच रही है, ठीक है बच्चों। बुक को कौन ऊपर खींच रहा है, बुक को, बुक को नहीं, अर्थ को कौन ऊपर खींच रहा है, बुक खींच रही है और एमजी के बराबर खींच रही है। क्यों? क्योंकि बुक को अर्थ जो है नीचे खींच रही है एमजी से, तो बुक भी अर्थ को ऊपर खींच रही है एमजी फोर्स से। हालांकि अर्थ का मास बहुत ज़्यादा होता है तो इस फोर्स से इतना फर्क नहीं पड़ता, बट इसका रिएक्शन फोर्स जो होगा वो नॉर्मल नहीं होगा, दूसरी बॉडी पे लगेगा। जो ओरिजिनल फोर्स लगा रही है उसका अपोजिट लगेगा, साइमल्टेनियसली लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, इक्वल मैग्नीट्यूड का लगेगा और सेम बॉडी पे नहीं लगता। एक्शन रिएक्शन सेम बॉडी पे नहीं लगता। ठीक है बच्चों, तो एक छोटा सा थ्योरेटिकल सवाल था। ठीक है, तो अगला सवाल करते हैं हम। ठीक है, ये सवाल क्या है? ये सवाल है आपकी स्क्रीन पे दो हजार रुपए के लिए ये, all surfaces are smooth, find N. ठीक है, तो हमारे पास हमें क्या दिया गया है कि सारी सरफेसेस चिकनी है, everything is very very smooth और हमें normal निकालना है। ठीक है, हमें डायमेंशंस नहीं दिए, कुछ भी नहीं दिया है, बट हमें क्या निकालना है? Normal निकालना है बच्चों। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? हम इस सिस्टम पे गौर करते हैं। क्या है हमारा सिस्टम? हमारा सिस्टम है स्फीयर वन प्लस स्फीयर टू। इसको हम स्फीयर वन कह देते हैं, इसको स्फीयर टू कह देते हैं। ठीक है, तो इस सिस्टम पे हम जोर करें, गौर करें तो क्या है, इस पे दो दीवारों के बीच में और धरातल के बीच में। अब इन दोनों पे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा ऑब्वियसली। इस पे कितना लग रहा है? ट्वेंटी सेवन जी, और इस पे कितना लग रहा है? थ्री जी। तो इस सिस्टम पे नेट फोर्स नीचे की ओर कितना लग रहा है? सत्ताईस जी प्लस तीन जी, कुल मिला कितना लग रहा है? थर्टी जी, तीन सौ न्यूटन नीचे लग रहा है। अब ऊपर की फोर्स सिस्टम इक्विलिब्रियम है, तो नीचे जितना लग रहा है उतना ही ऊपर लगेगा। ऊपर की तरफ कितना लग रहा है? दीवार से लग रहा है? नहीं, दीवार सिर्फ हॉरिजॉन्टल फोर्स लगा सकती है, दीवार को पैरेलल फोर्स लगाने के लिए फ्रिक्शन चाहिए, और हमारी सारी दीवार, सारा जो फ्लोर है, सब कुछ क्या है, बहुत बहुत चिकना है। ठीक है, तो दीवार कोई ऊपर फोर्स नहीं लगाएगी, ना दाईं लगाएगी ना बाईं लगाएगी, तो सारा का सारा फोर्स ऊपर की ओर कहाँ से आएगा, कहाँ से आएगा, कहाँ से आएगा, कहाँ से आएगा? जमीन से आएगा। ठीक है, धरातल से आएगा, वहाँ पे जो कॉन्टैक्ट है वहाँ से आएगा। तो सिस्टम चूंकि इक्विलिब्रियम में है तो नेट फोर्स जीरो होगा वर्टिकल में, तो ऊपर वाला फोर्स और नीचे वाला फोर्स बराबर होगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा twenty seven G plus three G. तो यहाँ से हमारा normal आ गया तीन सौ न्यूटन। ठीक है, सिंपल सा सवाल था, कोई डायमेंशन कुछ भी हमें ज़रूरत नहीं थी। हमने क्या किया, नेट फोर्स इक्वल। तब आप सोच रहे होगे कि यार ये सर कहाँ चैलेंजर के सवाल करा रहे हैं। हाँ, चैलेंजर थोड़ी है, कराएंगे कराएंगे बेटा, धीरे धीरे बिल्ड करेंगे ना बच्चों। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, अभी करते हैं सवाल। ठीक है, तो आ, ये अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे चार हजार रुपए के लिए रहा ये। तो two spheres are situated between two walls, दो स्फीयर हैं जो दो दीवारों के बीच में है, वही सवाल दे दिया हमने। ठीक है, और find all contact forces in the setup, हमें सारे कॉन्टेक्ट फोर्सेस निकालने हैं। ठीक है, सारी सरफेसेस चिकनी है, everything is very very smooth. ठीक है, तो सारे अगर हमें कॉन्टेक्ट फोर्सेस निकालने हैं तो कहाँ कहाँ पहले छू रही है चीज़ें वो निकालनी पड़ेगी। एक तो यहाँ पे टच हो रहा है, There is some touching going on here, यहाँ पे चीज़ें कांटेक्ट में है, ठीक है। और उसके अलावा दोनों स्फीयर्स जो हैं हमारे ये भी कांटेक्ट में है, और उसके अलावा जो छोटा वाला स्फीयर है वो राइट वॉल के कांटेक्ट में, राइट ही है ना, हाँ राइट ही है ना, राइट ही है ना, हाँ राइट वॉल के कांटेक्ट में। तो कुल मिला के चार जगह there are contact going on, ठीक है, चार जगह चीज़ें एक दूसरे को छू रही है, तो हमें चार फोर्सेस निकालने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है उसको मैं कह देता हूँ एन वन, यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है उसको मैं कह देता हूँ एन टू, और यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है उसको मैं कह देता हूँ एन थ्री। इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है, दोनों स्फीयर के बीच में, दोनों स्फीयर का जो इंटरेक्शन फोर्स है उसको मैं कह देता हूँ एन फोर, ठीक है। चार फोर्सेस हमें निकालने हैं, एवरीथिंग इज स्मूथ। इस बार हमें डायमेंशंस दिए, स्फीयर की रेडियस दिए, रेडियाई दिए, स्फीयर्स की रेडियाई दिए, और उसके अलावा हमें जो ये कुआँ है जो दोनों वॉल्स के बीच में सेपरेशन दिया है 32 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे लग रहा है हमारा एन वन, दोनों वॉल्स के बीच में सेपरेशन कितना दिया बच्चों, 32 सेंटीमीटर। तो स्टार्ट करते हैं ये सवाल, कितने सौ रुपए के लिए था, चार हज़ार रुपए के लिए आई थिंक। तो एन वन जो है, एन वन हमें ऑलरेडी पता है, हमने पिछले सवाल में निकाला था। एन वन किसके बराबर होगा, दोनों के वेट के बराबर होगा। तो एन वन हमारा हो गया सीधे सीधे, एन वन क्या हो गया, एन वन हो गया 300 न्यूटन। अब बाकी फोर्सेस निकालने हैं तो हमें जैसे एन फोर निकालना है तो हमें एन फोर जो है दोनों की लाइन दोनों सेंटर्स के थ्रू जाएगी, तो हमें बेसिकली निकालना होगा कि क्या एंगल बनाती है, ठीक है। तो अब थोड़ा सा मेहनत करने का समय आ गया है, टाइम पास से काम नहीं चलेगा, तो अब हम मेहनत कर लेते हैं। एक हमें क्या बनाना है, स्फीयर बनाना है, ठीक है बच्चों। तो स्फीयर बनाते हैं जल्दी से। तो ये है बड़का बड़का स्फीयर, अच्छा गलत बना दिया, ये बड़का बड़का स्फीयर है और ये एक इसके पास, अरे हटो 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 हटो, हाँ इसके पास ये छुटका छुटका स्फीयर है, ठीक है। अब हमें पता है कि स्ट्रेट लाइन कैसे बनाते हैं बच्चों, ऐसे बनाते हैं, अच्छा ठीक। हमें पता है कि जो इन दोनों स्फीयर को लाइन जोड़ती है उसकी लंबाई क्या होगी, क्या होगी, एक की रेडियस प्लस दूसरे की रेडियस होगी, ठीक है। उसके अलावा, उसके अलावा हमें यहाँ पे एक दीवार दी है, तोड़ दो ये दीवार भैया, और एक दीवार हमें यहाँ दी है, और उसके अलावा ये जो है नीचे से ऐसे जा रहा है, ठीक है बच्चों। तो क्या करना है, हमें पता है कि नॉर्मल पे आ जाते हैं, बहुत कर लिया, इसको थोड़ा सा छोटा कर दे, हल्का सा छोटा कर देते, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता है दीवार से इसके सेंटर की दूरी कितनी होगी, इसकी रेडियस के बराबर होगी, और ये हमें सवाल में दी गई है पंद्रह, पंद्रह ही दी है ना।
पंद्रह और पाँच, ठीक है बच्चों। और यहाँ से इस दीवार से इसके सेंटर की दूरी हमें दी है पाँच, अब कुल दूरी हमें दी है बत्तीस, ठीक है, सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर और बत्तीस सेंटीमीटर। तो ये दूरी जो होगी इन दोनों के सेंटर के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगी, ठीक है, ये हमारा इनके बीच का, अगर मैं इस तरह से बना लूँ, एक ट्रायंगल बना लूँ, ठीक है, क्या करना होता है physics में, एक राइट एंगल ट्रायंगल निकालना होता है। राइट एंगल ट्रायंगल में साइन थीटा कॉस थीटा लिखना होता है और हमारे सवाल सॉल्व हो जाते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल नहीं मिले जब तक क्या करना होता है, राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढना होता है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे हमें एक राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया जिसकी, जिसकी एक साइड बीस थी, एक साइड बारह थी। तो अब हम इस ट्रायंगल को अलग ले जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा, अरे हट जा, छू, हट जा, हट गया, हाँ। तो ये हमारा जो है एक राइट एंगल ट्रायंगल है और इसमें क्या है, इसमें क्या है बच्चों कि ये साइड बीस है और ये साइड बारह है। तो ऑब्वियसली ये जो है ट्रिग्नोमेट्रिक जो सेट होते हैं हमें याद होने चाहिए। जैसे तीन चार पाँच होता है, हमारे सारे ट्रायंगल में अगर तीन चार पाँच नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा दुख होता है कि यार मेहनत करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हमें तीन चार पाँच मिल गया। तो ये जो है थ्री फोर फाइव इस रेशो में है। अगर थ्री फोर फाइव रेशो में है तो चार के सामने वाला जो एंगल होता है वो होता है हमारा फिफ्टी थ्री डिग्री, ठीक है। तो ये जो normal लग रही है, ये जो normal लग रही है एन फोर, इसका हमें क्या मिल गया, एंगल मिल गया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, ये हमारा, अ, सेंटर सी वन है, ये हमारा सेंटर सी टू है, सी टू सेंटर है। तो अब हमें एक एफ बी डी बनाना है। एफ बी डी बना के एन एल एम में करते क्या है, बॉडी लेते हैं, बॉडी को कोने में ले जाते हैं, उसका एफ बी डी बनाते हैं। एफ बी डी बना के इक्वेशंस लिखते हैं। इक्वेशंस लिखने के बाद क्या करते हैं, इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं, आंसर आ जाता है। अगर आंसर नहीं आता है तो क्या करते हैं, एक और एफ बी डी बनाते हैं। तो वही हम करने वाले हैं यहाँ पे। अब हमें किसका एफ बी डी बनाना है, सी वन का बना, मतलब स्फीयर वन का बनाना है या स्फीयर टू का बनाना है, तो कोई सा भी बना सकते हैं, इट डजेंट मैटर। चालू करें, किसका लें बताओ बताओ, ठीक है, ए का ले लेते हैं या बी का लें, इट डजेंट मैटर, पर डिसीजन लेना जरूरी है, फालतू में टाइम वेस्ट नहीं करें कि ए वन का ले या टू का ले। तो मैं जल्दी से ए का ले लेता हूँ, चलो ठीक है। तो स्फीयर वन, सिर्फ इस पर फोर्सेस दिखाता हूँ मैं। तो इस पर नीचे ग्रेविटी लग रही है ट्वेंटी सेवन जी और इस पर इधर लग रहा है एन टू, ठीक है, और इस पर ऊपर लग रहा है normal जो हम निकाल चुके हैं thirty G, this is N one.
ठीक है। और उसके बाद क्या होगा बच्चों, उसके बाद हमारे पास लग रहा है एन फोर। एन फोर का ये एंगल जो है हमने निकाला था, तिरपन आया था, फिफ्टी थ्री। तो यहाँ से जब हम एन फोर बनाएंगे तो इसका हॉरिजॉन्टल से एंगल हम लेंगे तिरपन डिग्री, ठीक है। तो अब इसके बाद क्या करना है, हमें इक्वेशंस लिखनी है। इसकी इक्वेशंस बहुत आसानी से लिखी जा सकती है। कैसे लिखेंगे इसकी इक्वेशंस, तो ऊपर वाला फोर्स है एन वन और नीचे वाला फोर्स है एम जी और प्लस एन फोर का कंपोनेंट। एन फोर का नीचे कंपोनेंट कौन सा होगा, एन फोर का कंपोनेंट कौन सा होगा, एन फोर का कंपोनेंट कौन सा होगा, एन फोर का कंपोनेंट होगा एन फोर साइन थीटा, ठीक है बच्चों। एन फोर का कंपोनेंट क्या होगा, एन फोर साइन थीटा। अगर ये एंगल थीटा है तिरपन, तो बस हो गया। एन वन हमें दिया है तीस जी और एम जी हमें दिया है सत्ताईस जी और प्लस एन फोर हमें निकालना है और साइन फिफ्टी थ्री होता है तीन बटे पाँच। तो ये हो गया तीस, ये हो गया तीस, तीन सौ माइनस दो सौ सत्तर कितना होता है तीस, तीस। तो यहाँ से हमारे पास एन फोर आ जाएगा तीस तीस, बार बार मैं तीस तीस कर रहा हूँ, ठीक है। एन फोर साइन फिफ्टी थ्री तीन बटे पाँच होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऐसे तो हो गई हमारी पढ़ाई। हाँ, जब हमें तीन चार पाँच वाला ट्रायंगल ही नहीं पता तो physics में क्या सवाल सॉल्व करेंगे, हैं चैलेंजर के सवाल सॉल्व करेंगे, ऐसे थोड़ी होता है। किसी को बताना होता मैंने यहाँ पे गलती करी थी। तो यहाँ पे हो गया तीस गुणा पाँच बटे चार, तो ये हो गया डेढ़ सौ बटे चार, पचहत्तर बटे दो, seventy five by two which is thirty seven point five. मैं यहाँ पे जस्ट लिख लेता हूँ seventy five by two newton, ठीक है। तो अगर हमें एन फोर आ गया तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, एन फोर से हम एन टू निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं बच्चों, कैसे निकाल सकते हैं एन टू, क्योंकि एन फोर का एक कंपोनेंट एन टू के बराबर है, हॉरिजॉन्टल फोर्स भी तो जीरो है हमारे स्फीयर पे। तो यहाँ पे मैं सीधे सीधे लिख लेता हूँ एन फोर इंटू, पहले साइन लिया था तो इस बार क्या लेंगे, कॉस लेंगे। ऑब्वियसली एक जगह साइन यूज हो गया, दूसरा कंपोनेंट कॉस ही होगा, और एक जगह चार बटे पाँच यूज हो गया, हालांकि हमने गलती करी थी, बताना मत किसी को, तो दूसरी जगह तीन बटे पाँच आएगा। तो एन फोर इंटू तीन बटे पाँच बराबर एन टू, है ना, एन टू। तो यहाँ से हमें मिल गया एन टू जो है पचहत्तर बटे दो, पंद्रह इंटू तीन बटे पाँच, तो पंद्रह इंटू तीन बटे दो, तो ये हो गया मेरा एन टू हो गया पैंतालीस बटे दो। This gives means N two equals to forty five by two newton. So I believe कि हमने ये जो सवाल है लगभग कर दिया। अब क्या है, एन वन हमें दिया है तीन सौ और हमने एन फोर निकाल लिया था, वो आया था हमारा seventy five by two, thirty seven point five newton. और एन टू हमने निकाल लिया था, वो आया था पैंतालीस बटे दो which is twenty two point five newton. अब बच रहा है हमारा क्या, एन थ्री।
ठीक है, एन थ्री निकालना भी बहुत आसान है। क्यों? सिस्टम पे नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स जीरो है। क्यों? सिस्टम पे नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स जीरो है, तो जो बाएं तरफ से लग रहा है वो दाएं तरफ से लगेगा। तो अगर हम स्फीयर ए और स्फीयर बी दोनों पे नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालें तो एक तरफ से एन टू लग रहा है, दूसरी तरफ से एन थ्री लग रहा है और कोई फोर्स लग नहीं रहा है, तो दोनों फोर्सों का बराबर होना जरूरी है। तो एन थ्री हमारा बराबर क्या होगा, एन थ्री बराबर एन टू होगा और ये कितना होगा, साढ़े बाईस न्यूटन। एस नहीं, बाईस पॉइंट एस नहीं, बाईस पॉइंट पाँच न्यूटन। ठीक है बच्चों, तो ये सवाल जो है बहुत आसानी से हो गया। क्या किया हमने इसमें, क्या किया भाई, हमने देखा कि सिस्टम पे नेट वर्टिकल फोर्स जो है वो ग्रेविटी का लग रहा है और नॉर्मल लग रहा है, तो नॉर्मल वेट के बराबर हो गया। ये हम पिछले सवाल में कर चुके थे, हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। दूसरी चीज़ हमें क्या चाहिए थी, एन फोर का एंगल चाहिए था। क्यों? क्योंकि इसके कंपोनेंट करने थे और उन कंपोनेंट्स को बाकी फोर्सेस के हमें बराबर करना था, तो हमने बराबर कर लिया। अब उसके बाद क्या किया, जैसे हमने बराबर किया हमें एन फोर मिल गया, एन फोर का एक कंपोनेंट एन टू के बराबर था तो एन टू मिल गया और एन टू एन थ्री के बराबर था। बहुत ही आसानी से सवाल हो गया हमारा। हमें सिर्फ और सिर्फ एक राइट एंगल ट्रायंगल निकालने की जरूरत पड़ी, वो हमने निकाल लिया। ठीक है, तो अब आप लोग कहोगे कि अरे सर आप तो अच्छे सवाल नहीं करा रहे। कराएंगे बच्चों, कराएंगे, कहीं नहीं जा रहे हम, अभी कराएंगे, धीरे धीरे कराएंगे। मेरे हिसाब से ये सवाल जो है एक बेसिक सवाल, भाई वार्म अप भी तो करना जरूरी होता है ना, है ना, होता है ना, होता है ना, होता है ना। तो हमारा ये वार्म अप टाइप सवाल मान लो। तो आ, अगला सवाल करें, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा, इस तरह से आप कंपोनेंट कर पाए, आप देख पाए। ठीक है, तो अगला सवाल दस हजार रुपए के लिए आपकी स्क्रीन पे रहा ये, नहीं आपकी स्क्रीन पे रहा ये। अच्छा ये क्या है, अच्छा देखते हैं सवाल, तो सवाल देखते हैं, देखा ही नहीं मैंने। तो a rope with mass M, एक रस्सी है जिसका मास हमें एम दिया है, ठीक है, और लंबाई एल दी है, ठीक है, and has forces applied on it at x equals to zero, L by three, two L by three, L as shown in the figure. And L लिखना चाहिए था, थोड़ी इंग्लिश सही हो नहीं है, कोई बात नहीं। तो फोर्सेज लगाया हमने, x बराबर जीरो पे फोर्स लगाया, x बराबर एल बाई थ्री पे लगाया, टू एल बाई थ्री पे लगाया और एल पे लगाया। ठीक है, ये फोर्सेज हमने लगाए हैं as shown in the figure. X is distance from the left end of the rope. ठीक है, find tension in the rope as a function of x. रस्सी में तनाव निकालना है, रस्सी में क्या तनाव है, रस्सी किस Tension में, वो निकालनी है as a function of x. X के साथ जो है रस्सी में कैसे कैसे Tension चेंज हो रही है, ये सवाल हमें करना है। ठीक है बच्चों, करते हैं। तो रस्सी है, आइडियल रस्सी नहीं है, खुद का मास है रस्सी का, ठीक है, ऐसे थोड़ी मासलेस कोई भी लाइट रस्सी हम ला के रख दी, प्रॉपर मास वाली रस्सी है, तो उस रस्सी पे अलग अलग जगह फोर्स लगा रहे हैं। तो बच्चों ये पता होना चाहिए आपको कि रस्सी में जब अलग अलग जगह फोर्स लगाते हैं, रस्सी को जब बीच में से छेड़ते हैं तो रस्सी के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग Tension होती है। ठीक है बच्चों, रिपीट कर रहा हूँ, अगर रस्सी को आप बीच में से छेड़ते हो, उसमें बीच में आप कुछ करते हो, तो ऑब्वियसली रस्सी में जो Tension होती है अलग अलग हिस्सों में अपने आप अलग अलग हो जाती है। जैसे हम रस्सी से बंदर लटकाते हैं, बंदर लटकाते हैं तो जहाँ जहाँ बंदर लटकता है रस्सी में Tension बंदर के लटकने की वजह से बदल जाती है। जैसे रस्सा कस्सी अगर आप खेलते हो तो रस्सा कस्सी में जो Tension सबसे ज़्यादा होती है वो बीच वाले पार्ट में होती है। दोनों तरफ से जब रस्सी खींची जाती है, मांस वाली रस्सी खींची जाती है, तो Tension जो होती है हर आदमी थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करता है और बीच में वो मैक्सिमम हो जाती है। तो अगर आप रस्सी को बीच में छेड़ोगे तो रस्सी में ऑब्वियसली फोर्स लगेगा। तो यहाँ पे एक आदमी है जो बहुत ज़्यादा फोर्स लगा रहा है और यहाँ पे तीन आदमी है जो छुटका छुटका फोर्स लगा रहे हैं। हमें कहा गया है कि रस्सी में जो तनाव है वो किस तरह से चेंज हो रहा है बच्चों, वो हमें निकालना है। ठीक है बच्चों, तो कैसे करेंगे ये सवाल? तो सबसे पहले ये देखना है कि भाई रस्सी चल रही है या नहीं चल रही है। ठीक है, ऐसा क्यों देखना है रस्सी चल रही है या नहीं चल रही है? क्योंकि अगर रस्सी नहीं चल रही है, अगर रस्सी नहीं चल रही है, मान लो मैं इसका छोटा सा हिस्सा लेता हूँ, अगर रस्सी का एक्सेलरेशन जीरो है तो इधर फोर्स ट्वेल्व एम जी है, उधर फोर्स टी है, तो ऑब्वियसली Tension जो होगी बारह एम जी के बराबर होगी। रस्सी में Tension जो होगी यूनिफॉर्म रहेगी, यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक। तो हमारा सवाल जो है बहुत आसान हो जाएगा अगर रस्सी में तनाव नहीं है, हम अलग अलग टुकड़ों का एफबीडी बनाएंगे, एक्सेलरेशन जीरो रखना है। ठीक है, अगर रस्सी में एक्सेलरेशन है, अगर रस्सी का एक्सेलरेशन है, रस्सी त्वरित है, रस्सी अगर एक्सेलरेट हो रही है, भाग रही है, तो भी निकालना आसान है। वही एफबीडी बनाने, इस बार क्या करना होगा हमें, बस नेट फोर्स बराबर हमें लिखना है। ठीक है, तो सवाल ये भी आसान सा ही है, तो कर लेते हैं, जल्दी से कर लेते हैं यार, अगर आसान सवाल है तो कर ही लेते हैं। तो सबसे पहले हम रस्सी में नेट फोर्स निकाल लेते हैं। तो एफ नेट कितना आया भाई, एक तरफ आदमी बारह लगा रहा है, एक तरफ तीन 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 मिलकर नौ लगा रहे हैं, तो नेट फोर्स कितना आ गया हमारा, थ्री एम जी आ गया, और थ्री एम जी किस तरफ है, लेफ्ट साइड है। तो रस्सी का जो एक्सेलरेशन है वो निकाल लेते हैं। रस्सी का एक्सेलरेशन कितना होगा, रस्सी का एक्सेलरेशन होता है नेट फोर्स बाय मास। रस्सी का मास हमें एम दिया है, तो three M G by M which is equal to three G. तो रस्सी इज एक्सिलरेटिंग, रस्सी is accelerating with an acceleration of three G towards the left side. The rope is accelerated with an acceleration of three G in the left direction.
ठीक है, अब हमें रस्सी का एक्सेलरेशन मिल गया। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, वही काम करना है जो अभी मैंने बताया था। ठीक है, तो यहाँ पे हम रस्सी का एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे, नए पेज पे लें, नए पेज पे ले लेते हैं। ठीक है, तो रस्सी का ये टुकड़ा लिया हमने, ठीक है, और ये टुकड़ा कौन सा लिया हमने, कौन सा लिया, यहाँ तक का एल बाई थ्री से छोटा टुकड़ा लिया। ठीक है बच्चों, तो ये जो छोटा सा टुकड़ा लिया और इस पर इधर हम फोर्स लगा रहे हैं ट्वेल्व एम जी, और रस्सी पे इधर फोर्स लग रहा है टी, टुकड़े की लंबाई है एक्स। ठीक है, तो इक्वेशन लिखेंगे, क्या इक्वेशन लिखेंगे बच्चों, नेट फोर्स बराबर mass into acceleration. Net force इस टुकड़े पे है twelve M G minus T. X length का मास कितना होता है, एक्स लेंथ का मास कितना होता है, एल लेंथ का मास एम है तो एक्स लेंथ का मास कितना होता है, M into X by L. ठीक है, एम लीनियर यूनिफॉर्म रोप है। ठीक है, दिया तो नहीं था सवाल में यूनिफॉर्म रोप, अरे कोई बात नहीं यार, लेखक की भावनाओं को समझो, नहीं दिया था तो क्या, नॉन यूनिफॉर्म होती तो लिखता ना अलग से। ठीक है, वकील नहीं बनना है, इंजीनियर बनना है। ठीक है, अगर नहीं दिया है तो यूनिफॉर्म ही मानोगे ना भाई, आंसर तो आना ही है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इंटू एक्सेलरेशन, रस्सी का द्रव्यमान इंटू इसका एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन हमने निकाला था अभी, कितना था, three G, three G M X by L into three G into P W. ठीक है, तो ये इक्वेशन हमने लिख ली, तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हमें Tension मिल जाएगी। Tension कितनी मिल जाएगी, Tension मिल जाएगी बारह, twelve M G minus three M G into X by L. And this is valid, this is valid क्योंकि हम एल बाई थ्री पे उसको छेड़ रहे हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ कहाँ तक वैलिड है, ये वैलिड है हमारा x greater than zero and less than L by three. ठीक है, तो यहाँ पे हमें Tension मिल गई, कहाँ मिल गई, पहले एक तिहाई हिस्से में। ठीक है, अब अगले हिस्से में चलें, एक तिहाई से दो तिहाई के बीच में, तो वापस क्या करेंगे, वापस एफबीडी बनाएंगे। तो इसी पेज पे बना लें क्या, इसी पेज पे बना लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारा बड़ा हिस्सा हो गया। अब ये जो है एल बाई थ्री पे यहाँ पे फोर्स लग रहा है इस तरफ, फोर्स कितना लग रहा है, थ्री एम जी, इधर लग रहा है ट्वेल्व एम जी, और इधर Tension लग रही है टी। ठीक है, तो ऑब्वियसली जिनको पता है उनको दिख रहा है साफ साफ थ्री एम जी Tension कम हो जाएगी क्योंकि थ्री एम जी इधर लग रहा है, बट फिर भी करते हैं। तो इसकी इक्वेशन अगर हम लिखें तो होगी twelve M G minus three M G minus T बराबर हमारे हिस्से का मास इंटू एक्सिलरेशन। ठीक है, तो मास क्या होगा, मास क्या होगा, अभी लेंथ एक्स है, ठीक है, मास क्या होगा, एम एक्स बाई एल। आप क्या होगे, पहले भी mass M X by L था, अभी भी mass M X by L, अब तो रस्सी बड़ी हो गई ना, अरे तो एक्स वेरिएबल है ना, X का फंक्शन निकालना है। पहले x जो था जीरो से एल बाई थ्री के बीच में सीमित था, अब x जो होगा एल बाई थ्री से ज़्यादा होगा तो मास अपने आप बढ़ जाएगा ना, मास सेम थोड़ी है, x बढ़ गया है, बढ़ गया है, मास इज ए फंक्शन, ठीक है। इनटू जो उसका एक्सेलरेशन था, that acceleration was three by g. तो इसको हम रीअरेंज करें तो हमारा जो Tension आ जाएगा, तनाव जो आ जाएगा वो ऑब्वियसली वही आ जाएगा, बस थ्री एम जी का फर्क आ जाएगा, nine M G minus three M G into x by L, ठीक है। तो अब जो लास्ट हिस्सा है टू थर्ड से फाइनल, मुझे पता है उसमें भी एक और थ्री एम जी आ रहा है, तो इधर बारह एम जी हो जाएगा, तो इधर थ्री थ्री हो जाएगा, तो उसमें सिक्स एम जी आ जाएगा। So this is valid for x greater than L by three and two L by three. और जो आखिरी एक तिहाई हिस्से है उसमें Tension सीधे सीधे हो जाएगी सिक्स एम जी माइनस नौ से तीन कम हुआ तो six, three M G x by L, ठीक है। तो बहुत आसानी से हमने इसको इसी तरह से लिख दिया, ठीक है बच्चों। तो हमारा सवाल सॉल्व हो गया। तो हमारा सवाल क्या था, ठीक है, पर अभी इसमें थोड़ी सी पिक्चर अभी बाकी है। तो हमारी जो Tension है कि तीन फंक्शन बनेंगे, तीनों फंक्शन लीनियर होंगे एक्स में, ठीक है, अलग अलग हिस्से के अलग अलग फंक्शन बनेंगे, ठीक है। तो पहले फंक्शन बनेगा twelve M G minus three M G x by L, this is for x less than L by three greater than zero. Second function बनेगा nine M G minus three M G x by L, this is valid for x greater than L by three less than two L by three, ठीक है। अब ये थ्री एम जी ये क्या है हमारा M x by L into three G, ये टर्म क्या है, मास इंटू एक्सेलरेशन। अगर एक्सेलरेशन जीरो होता तो ये टर्म गायब हो जाती। तो हमारा जो Tension का जो ग्रेडियंट है वो कहाँ से आ रहा है, एक्सेलरेशन की वजह से आना, और वो जो है फंक्शन लीनियर है और उसकी वैल्यू कितनी है, minus three M G by L x by L, ठीक है। अब ये क्या करे, ये रबर तो चलता नहीं है सही से, इसकी वैल्यू है three M G by L. ये हमारा Tension का ग्रेडियंट है, उसको एक्स से मल्टीप्लाई करें, so this is basically d T by d x is three M G by L. And finally और Tension is six M G minus three M G x by L, this is valid for x less than L और टू एल बाई थ्री से ज़्यादा, ठीक है। अब इसमें x के इक्वल्स टू एल की वैल्यू डाल के देखो, इसमें अगर x इक्वल्स टू एल डालोगे तो कितना आ जाएगा, एल से एल कट जाएगा, थ्री एम जी आ जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड पे देखो, लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है Tension, मतलब फोर्स कितना है, थ्री एम जी है, तो इस तरफ फोर्स भी कितना होगा, थ्री एम जी होगा, तो Tension थ्री एम जी होगी। इधर बारह एम जी है तो इधर बारह एम जी होगी, एक्स इक्वल्स टू जीरो डाल के देखो हमारी जो Tension आ रही है बारह एम, तो हमने कहीं ना कहीं इसको सही किया है, ठीक है। तो इस तरह से रस्सी में जो Tension होगी, अगर आप बीच में छेड़ते हो और रस्सी एक्सेलरेटेड है तो इस तरह का सवाल आता है, ठीक है, आप कर सकते हो।
एक और चीज, अगर हम इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करें, हम क्या कर रहे हैं अब, अब ग्राफ बना रहे हैं, ठीक है, किसके बीच में बना रहे हैं भाई, Tension x का फंक्शन है तो टी और एक्स के बीच में ग्राफ बना रहे हैं, ठीक है। तो शुरू में Tension कितनी थी, शुरू में Tension कितनी थी, शुरू में Tension थी हमारे पास बारह एम जी। हमने बारह एम जी से शुरू किया, ठीक है, और उसके बाद एल बाई थ्री तक Tension जो है लीनियरली चेंज हो रही है। कितनी स्पीड से चेंज हो रही है, three M G by L से चेंज हो रही है। तो x equals to L by three डालोगे तो उसमें Tension कितनी हो जाएगी, उसमें Tension हो जाएगी एक कम हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, ग्यारह एम जी हो जाएगी, ठीक है। तो Tension जो है लीनियरली जो है हमारी ग्राफ ग्यारह एम जी तक चेंज होती है, कहाँ तक, एल बाई थ्री तक, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद रस्सी पे हमने बीच में छेड़ दिया, कितने से छेड़ दिया, थ्री एम जी से छेड़ दिया, तो Tension क्या होगी, सडनली थ्री एम जी चेंज हो जाएगी। इन सारी लाइंस का स्लोप जो होगा कितना होगा, three M G by L होगा। Tension suddenly three M G change हो जाएगी, अब कितनी हो जाएगी, ग्यारह में से तीन जाते हैं तो कितना बचता है, आठ एम जी, ठीक है। तो हमारी Tension सडनली ड्रॉप होके हो जाएगी यहाँ पे एट एम जी, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद वही लाइन आएगी क्योंकि वही था थ्री एम जी बाई एल, और कितनी चेंज होगी, अगेन सेम डिस्टेंस में सेम चेंज आएगा, एक एम जी का चेंज आएगा। Tension जो है हमारी कम होके सेवन एम जी हो जाएगी, ठीक है। एंड फाइनली, फाइनली क्या होगा, वापस हमारी जो Tension है ग्यारह में से तीन का आठ ही सही बनाया ना, ठीक है। फंक्शन भी देख लेते हैं, इसका फंक्शन कितना था, इसका फंक्शन था twelve M G minus three M G X by L. इसका फंक्शन था, इसका फंक्शन था nine M G minus minus three M G X by L. X की वैल्यू एल बाई थ्री डालो, nine M G eight M G आ रही है ना, टू एल बाई थ्री डालो, टू एल बाई थ्री डालो, डालो डालो, सेवन एम जी आ रही है ना, ठीक है बच्चों। तो आगे बढ़ते हैं, फिर क्या होगा, सडनली Tension जो है कम हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, फोर एम जी हो जाएगी, तीन कम हो गई। और फाइनली क्या होगा, अगेन इसी स्लोप से कम होके कितनी हो जाएगी हमारी Tension, कितनी हो जाएगी, थ्री एम जी हो जाएगी, जो कि रस्सी की बाईं तरफ फोर्स था। And this point is two L by three and this force is L. तो जहां जहां हमने रस्सी को बीच में फोर्स लगाया वहां वहां क्या होगा बच्चों, वहां वहां क्या होगा कि रस्सी में सडनली Tension का चेंज आएगा। और रस्सी अगर एक्सिलरेटेड नहीं होती तो हॉरिजॉन्टल लाइन्स हमें मिलती, क्योंकि कोई ग्रेडियंट नहीं होता, पर रस्सी एक्सिलरेटेड है तो उसका जो स्लोप होगा, और वो स्लोप कितना होगा, वो स्लोप होगा M by L into acceleration.
ठीक है, तो d T by d x is three m g by L, वो सारी लाइंस का सेम होगा, इस लाइन का फंक्शन बनेगा six m g minus three m g x by L. ठीक है, तो आई होप रस्सी में अगर बीच में छेड़ा जाए, उसमें लेफ्ट राइट फोर्स लगाया जाए तो घबराना नहीं है। ठीक है, भगवान का नाम लेना है, पार्ट लेना है, एफबीडी बनाना है, एक्सेलरेशन निकालना है, एक्सेलरेशन जीरो है तो भगवान को धन्यवाद देना है, एक्सेलरेशन जीरो नहीं है तो कोई बात नहीं, तो भी भगवान को धन्यवाद देना है। छोटे पार्ट का एफबीडी बनाना है, एक तरफ टी, बाकी सारे फोर्सेस दिखाने हैं, तो उससे हमें क्या मिल जाएगी, टी मिल जाएगी, और टी क्या मिलेगी, एक्स का फंक्शन मिलेगी। ग्राफ बनाना है, ग्राफ मिल जाएगा, कुछ भी बनाना है कर लेंगे। ठीक है, अरे हो जाएगा यार, कुछ भी नहीं है इसमें। ठीक है, so this is very trivial. So I hope कि इस तरह के सवाल जो है आप आसानी से कर पाए। आसान आसान सवाल ही करेंगे यार, हम ज़्यादा मुश्किल सवाल नहीं करने वाले। ठीक है, तो I hope you understood this question. अगर आपको नहीं समझ में आया आप वापस देखें। ठीक है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। क्या करना है एनएलएम में जो मैंने बोला चैप्टर शुरू में, क्या करना है, बॉडी लेनी है, बॉडी कोने में ले जाना है, बॉडी को कोने में ले आके क्या करना है, उसके साथ कुछ नहीं करना है, उसका एफबीडी बनाना है। एफबीडी बना के इक्वेशंस लिखनी है, एक्सिलरेटेड है नॉन एक्सिलरेटेड है, दोनों की इक्वेशन लिखी जाएगी। अगर एक्सिलरेटेड है तो एम ए करना है, नॉन एक्सिलरेटेड है तो क्या करना है, नेट फोर्स बराबर नॉन एक्सिलरेटेड, हाँ रेस्ट पे है या नॉन एक्सिलरेटेड है तो नेट फोर्स बराबर जीरो कर देना है और हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अगला सवाल करते हैं। आपकी स्क्रीन पे अगला सवाल बीस हजार रुपए के लिए रहा ये। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे क्या दिया गया हमें, we have a rubber band, हमारे पास एक रबर बैंड है, ठीक है, जिसका हमें मास दिया है M and force constant K। Rubber band जो है उसका फोर्स कांस्टेंट जो है वो के दिया है, जैसे कि स्प्रिंग का होता है। ठीक है, when relax the band forms a ring of radius R. ठीक है, जब उसमें कोई बैंड को नहीं खींचा जाता है तो उसकी जो है रेडियस जो है हमें कितनी दी गई है, स्मॉल are. ठीक है बच्चों, the band is placed horizontally on a vertical frictionless, again चिकना cone as shown in the figure. ठीक है, तो कोन का एपेक्स एंगल टू थीटा है, तो ऑब्वियसली ये हमारे फायदे के लिए दिया गया है क्योंकि ये एंगल फिर क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ठीक है, तो रिपीट करता हूँ, the band is placed horizontally on a vertical frictionless cone as shown, angle two theta is given. ठीक है, what is the radius capital R of the ring formed by the band. ठीक है, तो स्मॉल आर रेडियस होगी, अगर उसका कुछ मास है तो ऑब्वियसली उसको नीचे अर्थ से खींचा जा रहा है और अर्थ से खींचा जा रहा है तो वो जाएगा नीचे, जाएगा तो नीचे जाएगा तो उसमें क्या होगा, उसमें Tension होगा, उसमें Tension होगा, उसको नीचे जाने से रोकेगा तो कहीं पे जाके इक्विलिब्रियम हमें मिलेगा, और वही इक्विलिब्रियम बच्चों हमें क्या करना है, निकालना है। ठीक है, तो इस तरह के सवाल जो हैं हम आ, ये जो है एक छोटा सा एडवांस सवाल है, जो सवाल हम नॉर्मली करते हैं वो क्या सवाल है कि भाई एक रिंग है उसको हम ओमेगा से घुमा रहे हैं तो उसमें रिंग में Tension क्या होगी। ठीक है, तब रिंग जो है उसको अगर हम ओमेगा से घुमा रहे हैं तो उसमें Tension क्या होगी, या फिर हम एक रिंग है उसको हम आ, क्या कर रहे हैं, उसको गर्म कर रहे हैं पर उसको एक्सपेंड होने से रोक रहे हैं तो क्या Tension होगी, या ठंडा कर रहे हैं और उसको कॉन्ट्रैक्ट होने से रोक रहे हैं तो क्या Tension होगी। तो यही सवाल है, वो सवाल टू डी का होता है, ये सवाल जो है थोड़ा सा थ्री डी का हो गया है, उसके अलावा इसमें कोई फर्क नहीं है, ठीक है। तो it is important to find pattern in a question, ठीक है बच्चों। तो जो आपका सवाल है उस सवाल में जो पैटर्न है वो आपको पहचानना आना चाहिए, किस सवाल के बेसिस पे ये एडवांस का सवाल बना है, ठीक है। और ये कैसे आएगा बच्चों, प्रैक्टिस करने से आएगा, अच्छे टीचरों से पढ़ने से आएगा, ठीक है। तो इसीलिए चैनल बना है, ठीक है। तो इसको सवाल को बहुत सारी बातें हमने कर ली, अब इस सवाल को हम करने की कोशिश करते हैं। आ, हो जाएगा, हो जाएगा यार, क्यों नहीं होगा, ट्राई करते क्यों नहीं होगा, ठीक है, हिम्मत रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, उसमें भी हम क्या करते हैं, एक छोटा सा हिस्सा लेते थे उन सवालों में, रस्सी का, रिंग का, यहाँ भी हम छोटा सा हिस्सा लेते हैं। तो एक छोटा सा हिस्सा यहाँ पे मैंने साइड में ले लिया, एंगल थीटा है, यहाँ से यहाँ तक ये छोटा सा हिस्सा हमने ले लिया। अब जो ऐसे लपेट रहा है, तो अब इस पे जो normal लगेगा, सरफेस पे सिर्फ normal ही लगेगा, फ्रिक्शन तो है नहीं, छोटे से हिस्से पे जो छोटा सा normal लगेगा वो होगा डी एन, और वो इस तरह से लगेगा। और एंगल वेंगल निकाल लेते हैं, कंपोनेंट वगैरह करने होंगे, एंगल वेंगल निकाल लेते हैं। तो ये जो है हमारा थीटा होगा, और थीटा होगा तो ये भी थीटा से घूम गया ना, तो 90 माइनस थीटा, एक सीधी लाइन खींचो, ये 90, तो ये भी एंगल थीटा होगा। इस लाइन को घुमाए तो normal घुमा, तो कितना घुमाए, थीटा घुमाए तो थीटा ही होगा, ऑब्वियसली बात। अब ये छोटे से टुकड़े पे जो छोटा सा फोर्स लगेगा ग्रेविटी का, वो लगेगा नीचे की ओर डी एम जी, ठीक। तो छोटे से टुकड़े को बड़ा कर लेते हैं, और तो ये टुकड़ा जो है ऐसा कुछ हो गया हमारा, ऐसा कुछ हो गया, इस पर इधर normal लग गया perpendicular to the surface of the cone, और normal जो है छोटा सा ही होगा, एन तो छोटे से के लिए हम डी एन यूज़ करते हैं, उस पर जो छोटा सा वेट है उसका, उसके लिए हम D M into G use करते हैं। और उसके अलावा इसमें ये जो होगी हमारा रबर बैंड Tension में होगा, Tension दोनों तरफ लगेगी, ठीक है। चूँकि ये एंगल थीटा है तो इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, जो कि बैंड है, बैंड ऐसा है, रिंग है, रिंग है, रिंग में हॉरिजॉन्टल Tension लगेगी, तो जो Tension के जो कंपोनेंट को बैलेंस करेगा वो होगा हमारा डी एन कॉस थीटा, और जो वर्टिकल फोर्स होगा वो होगा डी एन साइन थीटा, ठीक है बच्चों। ये तो आ गया हमें समझ में। हमने क्या करा, इस पर लगने वाले फोर्स निकाल दिए। भाई रिंग जो है हमारी Tension में, रबर बैंड जो है Tension में, तो उसमें along the rubber band tension T लगेगी, कोन की सरफेस के परपेंडिकुलर normal लगेगा और नीचे की तरफ वेट लगेगा, ठीक है। तो इसकी अगर हम इक्वेशंस लिखना चालू करें तो हमारा, अरे ये क्या हो गया, क्या हो गया, तो इसकी इक्वेशंस लिखना चालू करें तो सबसे पहली इक्वेशन होगी डी एन साइन थीटा बराबर उसका मास डी एम इंटू जी।
और जो इक्वेशन हॉरिजॉन्टल में होगी, हॉरिजॉन्टल में जो इक्वेशन बनेगी, इसके लिए हम क्या करते हैं, याद करो याद करो याद करो, कैसे करते हैं, उस आर्क का एक बड़ा सारा एफबीडी बनाते हैं। इस तरह से हम उसमें एफबीडी बनाते हैं। इस पर इधर फोर्स लग रहा है, वैसे अभी तक जो फोर्स लग रहा था वो एम ओमेगा स्क्वायर आर लगता था, या फिर जो है बाकी डी एन लगता था। अभी यहाँ पे फोर्स लगेगा हमारा डी एन कॉस थीटा, और इधर Tension टी है, इधर Tension टी है, और ये हमारे पास ये आर्क जो है छोटा सा आर्क है, ये छोटा सा एंगल बना रहा है डी थीटा, ठीक है। और ये सवाल सॉल्व करना आपको आना चाहिए। इसमें फोर्स बैलेंस करते तो हमारी क्या इक्वेशन होती है आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। ये सवाल सॉल्व करना भी आना चाहिए और आंसर याद भी होना चाहिए, ताकि आप एग्जाम में माइनस वन लेके ना आए। अरे बात समझ में, स्टैंडर्ड सवाल के आंसर याद होने चाहिए, ठीक है। क्या स्टेप्स होती याद होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं बच्चों, यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस छोटे से एंगल के भी दो टुकड़े करते हैं। ये छोटा सा टुकड़ा हो जाता है डी थीटा बाय टू। फिर हम Tension के कंपोनेंट करते हैं T cos into d theta by two, और ये वाला कंपोनेंट करते हैं। एंगल बहुत छोटा है, एंगल बहुत छोटा है ऑब्वियसली, छोटा सा आर्क हमारा है, उसका कंपोनेंट करते हैं T sine into d theta by two, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, इसका भी यही करते हैं और इसका भी यही कंपोनेंट आता है T sine d theta by two, और ये दोनों फोर्स मिलके ऊपर वाले फोर्स के बराबर होंगे। और ये डी थीटा जो है, पहली बात तो हमें डी थीटा नहीं लेना चाहिए, कि थीटा उसका एंगल है, ये हम रेडियस का रबर बैंड का जो एंगल ले रहे हैं वो और जो कोन का एंगल है वो अलग अलग है, फिर कहीं इंटीग्रेशन वगैरह करना हो तो हमें दिक्कत आ जाती, ठीक है। अभी तो नहीं है पर दिक्कत आ जाती, तो ध्यान रहे यहाँ पे डी थीटा जो एक के लिए ले लिए दूसरी चीज़ के लिए ना लें। डी थीटा जो कोन, थीटा कोन का एंगल है तो यहाँ पे डी थीटा नहीं ले सकते, हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, but to maintain the right practices मैं इसको चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। पूरा मिटा दे क्या, या काम हो जाएगा है? देखो ये गलती कर दी, तो बताना मत हमने गलती करी, हाँ ठीक है। तो ये डी फाई है, ये जो छोटा सा एंगल है वो डी फाई बाई टू है, और उसका कंपोनेंट जो है T cos phi by d phi by two होगा, और उसका नीचे वाला component T sine d phi by two होगा, और टी साइन इधर भी डी फाई बाई टू होगा, ठीक है। और फोर्सेस बराबर करेंगे, उससे पहले हम क्या करेंगे, because d phi is very very small, हम क्या करेंगे d sine d phi by two, sine theta बराबर थीटा लिखते हैं, उसको डी फाई बाई टू, यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट वाला ले लेते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हम करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास दूसरी इक्वेशन आ जाएगी d N cos theta बराबर क्या होगा, T into D theta by two plus T into D theta by two into D phi, sorry D phi by two D phi by two, बार बार वही गलती। तो ये याद होना चाहिए बच्चों, जो normal उधर लगता है वो आर्क का एक एंगल अगर डी फाई है तो normal बराबर टी इंटू डी फाई होता है। ठीक है बच्चों, डी एन बराबर टी इंटू डी फाई होता है। ये जो है हमें आना चाहिए, पूरा करने की ज़रूरत हमें नहीं होनी चाहिए, एग्जाम में नहीं होता है, इसलिए तो प्रैक्टिस करते हैं, वरना न्यूटन्स लॉ याद करो, चलो एग्जाम में देखेंगे होगा जो होगा। ठीक है, इनफाइनाइट टाइम नहीं है ना। तो यहाँ पे हमारे पास आ गई दो इक्वेशन, अब हमें कैपिटल आर निकालनी है, और कैपिटल आर निकालनी है तो कहीं से कैपिटल आर इंट्रोड्यूस करते हैं। थीटा में दिया है, फाई हमें हटाना है, टी हमें हटाना है, ठीक है, देखते हैं जो होगा होगा ना, सवाल सॉल्व करो, इक्वेशन सॉल्व करो, क्या पता हो जाए, नहीं होगा तो फिर हम कर लेंगे, धीरे से देख लेंगे क्या कर, क्यों नहीं होगा, होगा ऑब्वियसली। तो सबसे पहले हम, अ, डीएम निकालते हैं। तो हमारा जो डीएम है, छोटा सा मास जो है वो क्या होता है, पूरा मास बटा पूरी लेंथ इंटू हमारी ये लेंथ, ये इसकी लेंथ कितनी, आर इंटू डी फाइव, इसकी लेंथ कितनी, आर इंटू डी फाइव, तो आर इंटू डी फाइव। अरे आर इंट्रोड्यूस करने चले थे, आर तो कट गया। भरोसा रखो, करेंगे करेंगे, ऐसे ही और कोई तरीका है ही नहीं। अरे बात समझ में, और कोई तरीका है ही नहीं। एफबीडी बनाओ, इक्वेशन लिखो, इक्वेशन सॉल्व करो, आएगा आंसर। तो हमारा डी फाइव चला गया, कोई बात नहीं। तो अब उसके बाद यहाँ पे एक लाइन खींच लेते हैं कि भाई ये लोग अलग अलग हैं, ठीक है, लाइन जो है सफ़ेद खींच लेते हैं कि भाई हम जो है हमारा आपस में रिश्ता नहीं है, we are part of different different equation, ठीक है। तो अब उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद हम क्या करें, इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं, कम से कम डी एन तो गायब हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा टेन थीटा बराबर, अब डी एम की वैल्यू आई है मेरी M into D phi by two pi, M into D phi by two pi into g बटे टी इंटू डी फाई। तो डी एन चला गया, डी फाई चला गया, हमारे पास आर आया नहीं, कोई बात नहीं, पर दो वेरिएबल चले गए, एक ही वेरिएबल बचा टी, तो हमें टी मिल गया। टी हमारा आ गया M g by two pi tan theta. तो एक हमने दूसरा सवाल सॉल्व कर दिया बच्चों कि अगर एक रबर बैंड को एक कोन में डालते हैं, फ्रिक्शनलेस कोन में, तो उसमें जो Tension होती है वो Tension कितनी होती है, M G by two, two pi tan theta. जो कहा गया था वो नहीं किया, पर कुछ और कर दिया, चलो ठीक है, कुछ तो किया जिंदगी में, कुछ तो उखाड़ा हमने, ठीक है। तो अब हमें रेडियस निकालनी है, नई वाली रेडियस निकालनी है, यही तो पूछा है। तो देखते हैं, करते हैं।
एक और पेज लेते हैं। तो Tension जो होती है वो क्यों होती है, इलास्टिक के बड़े होने से होती है। अगर इलास्टिक बड़ा होता है और इलास्टिक का फोर्स कांस्टेंट के है तो हमारी जो Tension है वो Tension किसके बराबर होगी, के इंटू डेल्टा एक्स, उसकी change in length. Delta x कितना है, डेल्टा एक्स है हमारा आर माइनस आर, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे आके बहुत सारे अच्छे बच्चे अच्छे से मेहनत करके गलती कर देते हैं और माइनस वन लेके आते हैं, ठीक है। तो कोई अच्छी बात थोड़ी यार। तो ध्यान रखो कि पहले रबर बैंड की लंबाई थी टू पाई आर, अब रबर बैंड बड़ा हो गया तो उसकी लंबाई हो गई टू पाई कैपिटल आर, तो उसकी लंबाई में चेंज आर माइनस आर नहीं होगा, but two pi into capital R minus R होगा। तो we will say this is two pi गुणा कैपिटल आर माइनस आर. आ गया, वापस से आर आ गया, तुम आए, आ गए, तुम आ गए, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, हमने Tension निकाली थी उसका यूज़ करना है। तो हमने Tension निकाली थी यार, याद करो, आई थिंक हमने निकाली थी M G by two pi tan theta, ठीक है, कंफर्म कर लेना, ठीक है, कंफर्म कर लेते हैं। तो हमने Tension निकाली थी M G by two pi tan theta, ये होगा किसके बराबर होगा, ये किसके बराबर होगा, के गुणा टू पाई गुणा आर माइनस आर. तो इसको जब हम रीअरेंज करेंगे तो हमें मिल गई ना रिंग की नई रेडियस मिल गई, रबर बैंड के सर्कल की नई रेडियस मिल गई। This is equal to small r plus change, जो चेंज हुआ है वो आया हमारा एम जी बटे four pi square into K tan theta, ठीक है। तो ये हमारी रेडियस मिल गई, ठीक है। तो क्या किया बच्चों इस सवाल में हमने, सवाल को अगर हम वापस से देखने की कोशिश करें तो हमने क्या किया इस सवाल में, हमें कहा गया था कि एक उसको रबर बैंड को रखा है तो थोड़ा सा नीचे चला गया। तो अब हमसे पूछा गया है, हमसे पूछा गया है कि भाई, भाई बताओ, बताओ जरा सा बताओ, क्या बताओ कि उसकी नई रेडियस क्या होगी। तो सबसे पहले तो हम डरे, फिर हमने सोचा कैसे होगा, वो भी समझ में नहीं आया। तो हमने क्या किया, बॉडी का एफबीडी बनाया। बॉडी का तो बना नहीं सकते क्योंकि सारे फोर्सेस इधर, तो हमने कहा एक छोटे से टुकड़े का बनाया। भाई रिंग का एफबीडी जो है, रिंग के सवाल हमने करे हैं, अगर हमने करे हैं तो हमें पता है कि एफबीडी बनाते हैं। बस इसमें थोड़ा सा थ्री डी वाला फैक्टर आ गया है, तो डीएन जो है कोन के परपेंडिकुलर लग रहा है। अगर डीएन कोन के परपेंडिकुलर लग रहा है तो हम क्या करेंगे, हमने उसको परपेंडिकुलर लगा दिया, नीचे वेट लगा दिया, Tension लगा दी। फिर हमने क्या किया, डीएन के कंपोनेंट्स करे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में। वो कंपोनेंट्स वर्टिकल वाला तो बहुत आसानी से हमने इक्वेशन लिख ली, डी एन साइन थीटा बराबर डी एम जी, और हॉरिजॉन्टल वाली इक्वेशन भी अगर हमें आता था तो हम बहुत आसानी से लिख सकते थे, पर हमें नहीं आते हुए भी हमने पूरा करा और हमने वो इक्वेशन लिखी, तो उससे क्या आया है, D N sine theta, sine theta था ना, नहीं कॉस थीटा, हाँ कॉस थीटा बराबर क्या होगा, डी एन कॉस थीटा बराबर क्या होगा, टी इंटू डी फाइव।
पहले हमने थीटा ले लिया था, फिर उसको हमने चेंज किया, जरूरत नहीं थी, पर कल को अगर हमें इंटीग्रेशन करना पड़ता तो हम साइन थीटा का डी थीटा के साथ इंटीग्रेशन कर लेते, वो कहीं किसी और दुनिया में पहुंच जाते, ठीक है। तो इसलिए सही, इवन दो हमें चेंज करने की जरूरत नहीं थी, सही नोटेशन यूज़ करके आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है बच्चों। तो हमने ये सब किया और ये सब करने के बाद हमें क्या मिला, ये सब करने के बाद हमें इक्वेशंस मिली। इक्वेशंस में हमने डीएम की वैल्यू रखी, lambda into R into D theta, lambda था mass by two pi R, R से आर चला गया, हमने कहा कोई बात नहीं, जो मिल रहा है वो उससे काम चलाएंगे। Tension हमने निकाली, Tension निकालने के बाद हमने Tension को के इंटू लेंथ चेंज डेल्टा एल किया, और डेल्टा एल हमारा था वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट की पोजीशन वहाँ भी थी, delta L is two pi into capital R minus small R. Equation लिखी, आंसर लाए, आंसर आ गया जो भी है, ठीक है। तो I hope इस तरह के सवाल आप कर पाए, बिना डरे कर पाए, एफबीडी बनाए, रिंग को कैसे आप उसमें Tension निकालते हैं, कैसे उसको इक्वेट करते हैं, क्योंकि रिंग तो कहीं भी डाल सकते हैं ना, रिंग तो मैग्नेटिज्म में डाल सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक में चार्ज दे सकते हैं, मैग्नेटिज्म में घुमा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। और उसके अलावा थर्मल एक्सपेंशन में आ सकता है, एंड इलास्टिसिटी में आ सकता है, सर्कुलर मोशन में आ सकता है, कहीं भी we can have a ring which is under tension, ठीक है, ज़मीन पे घुमा सकते हैं। तो if a ring is under tension तो उसको हम कैसे सवाल सॉल्व करते हैं, कैसे उसके पार्ट का एफबीडी बनाते हैं, ये आपको आना चाहिए और उसका आंसर भी आपको आना चाहिए। बाहर जो फोर्स लग रहा है that is equal to T into D theta, ठीक है। तो छोटा सा डीएन लग रहा है, तो उसको हमने सॉल्व किया और हमारा आंसर आ गया R equals to R plus M G divide by four pi square into K tan theta. तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आई, आपके कहीं ना कहीं काम आए, आप एग्जाम में अच्छा कर पाए। चलिए बच्चों, ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो अगला सवाल पचास हजार रुपए के लिए आपकी स्क्रीन पर रहा ये सवाल पढ़ते हैं। सबसे पहले, small metal ball, a very small metal ball is being pulled gradually, होले होले, on a fixed frictionless hemisphere, ठीक है। This is a चिकना हेमिस्फीयर, उल्टा कटोरा, बिल्कुल चिकना, ठीक है। As shown in the figure, radii of the ball and that of the pulley are much smaller than that of the hemisphere. तो बेसिकली हमें इन दोनों की रेडियस इग्नोर करनी है, ठीक है। As the ball slides from the top to a position close to the top of the hemisphere, from the bottom, bottom को टॉप पढ़ लिए। As the ball slides from the bottom to a position close to the top of the hemisphere, ball जो है हमारी धीरे धीरे ऊपर जा रही है, ठीक है, और ऑब्वियसली रस्सी इससे उस समय ऐसे हो और सब कुछ होले होले हो रहा है, क्वाजी स्टैटिक, ठीक है। How do the magnitude of the pulling force F, जो फोर्स हम खींच रहे हैं जो रस्सी में Tension के बराबर होगा, and contact force R, contact force चिकना है तो कॉन्टैक्ट फोर्स नॉर्मली होगा और उसको एन से दिखाना चाहिए, यहाँ पे आर से दिखाया।
ठीक है, कोई बात नहीं, आर ले लेंगे। Between the ball and the hemisphere changes. ठीक है बच्चों, तो थोड़ा सा जो है एक टेक्निकल सा सवाल है और इसको कैसे करते हैं, इसको करते हैं बच्चा बहुत मज़ा आएगा। और इसको बिना हम फालतू की बात करें और स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो ये हमें कहा गया है कि सबसे पहले तो एक हेमिस्फीयर बनाते हैं, सवाल समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, हेमिस्फीयर कैसे बनता है आई डोंट नो, तो मैं स्फीयर बनाऊंगा, उसको आखिरी में आधा काट देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले एक हेमिस्फीयर बनाते हैं। ये हेमिस्फीयर बनाया हमने, अब इसको आधा काट देते हैं, इसको आधा काट दिया, इसको आधा काट देते हैं। ठीक है, अब हमें ये कहा गया है कि इस हेमिस्फीयर पे जो बॉल है वो धीरे धीरे ऊपर हम लेके जा रहे हैं। ठीक है, तो बॉल बना देते हैं। अब ये बॉल है और यहाँ पे पुली बना देते हैं। और बच्चों ध्यान दो, एक फोर्स जो होगा रस्सी के अलोंग होगा। It is a little technical this question. तो ये रस्सी है, सब कुछ बना देते हैं और इसको बॉल को सेंटर से भी जोड़ देते हैं और सेंटर को पुली से जोड़ देते हैं। ठीक है, क्या एक राइट एंगल ट्रायंगल है? एक राइट एंगल ट्रायंगल है? नहीं है, ये राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है। ये देखो, तो बॉल मान लो जब यहाँ पे है तो अच्छा हेमिस्फीयर के, तो ये फोर्स इधर होगा पुली पे, ये एंगल राइट एंगल नहीं है। ठीक है, और अगर ये एंगल राइट एंगल नहीं है तो ये एंगल, ये भी ट्रायंगल राइट एंगल नहीं। तो राइट एंगल ट्रायंगल तो नहीं मिला हमें, बट कोई बात नहीं, कभी कभी अदिति ज़िंदगी में ऐसा होता है, कोई बात नहीं, करेंगे, घबराएंगे नहीं, करेंगे। टेक्निकल सवाल है, थोड़ा सा करते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये इस तरह से एक ट्रायंगल बना, राइट एंगल तो नहीं मिला बट कोई बात। अब बॉडी जो है इक्विलिब्रियम में, उसको हम होले होले ले जा रहे हो, तो body is in equilibrium all the time. ये एंगल मैं थीटा ले लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। ठीक है, तो अगर बॉडी पे कोई बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है तो उस पर नेट फोर्सेस क्या होते हैं, सारे फोर्सेस मिला के क्या करते हैं, क्लोज्ड पॉलीगन बनाते हैं। तीन फोर्स है, तो ये सारे फोर्सेस मिलके क्या करेंगे, एक ट्रायंगल बनाएंगे। क्या करेंगे, एक ट्रायंगल बनाएंगे। ठीक है, तो इस पे जो रिएक्शन फोर्स है वो ऑब्वियसली ऐसे लगेगा, ऐसे लगेगा, परपेंडिकुलर ही लगेगा। तो ये जो रिएक्शन फोर्स है वो थीटा एंगल पे ही लगेगा, ऐसे लगेगा। ठीक है, और जो एम जी है उस पर वर्टिकल लगेगा, वर्टिकल लगेगा, मान लो इस लाइन के अलोंग लगेगा, ये मान लो एम जी। और जो Tension है वो ऑब्वियसली इस लाइन के अलोंग लगेगी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे यहाँ पे जो पिक्चर की मेन बात है, जो ट्विस्ट है, जो सस्पेंस है, वो यहाँ पे आता है। ठीक है बच्चों, कैसे आता है मैं बताता हूँ। ये दोनों ट्रायंगल जो है, इसमें हमने क्या किया है, ये हमारा एम जी फोर्स है, ये हमारा रिएक्शन फोर्स है, और ये हमारा रस्सी की Tension है जो एफ के बराबर है। ठीक है, चूंकि बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो ये फोर्सेस एक ट्रायंगल बनाएंगे। ठीक है, और ये एक फिजिकल ट्रायंगल है, ये वेक्टर ट्रायंगल है, ये एक फिजिकल ट्रायंगल है। फिजिकल ट्रायंगल क्या है, रेडियस, पुली से हमने हेमिस्फीयर का सेंटर कनेक्ट कर दिया और रस्सी एक साइड हो गई, राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है अभी हमने जैसा कि देखा। तो पर ये दोनों ट्रायंगल जो है, एमजी जो है ये पुली से हेमिस्फीयर वाली लाइन के अलोंग है, रिएक्शन फोर्स है वो रेडियस के अलोंग है, और ऑब्वियसली ये लाइन जो है ये रस्सी के अलोंग है। ठीक है, ये दोनों ट्रायंगल जो है क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है। ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है। ठीक है, आ रही बात समझ में? इसका मतलब मान लो इस साइड और इस साइड का रेशियो एक और तीन है, तो यहाँ से अगर इसका रेशियो सही में एक और तीन है तो रिएक्शन और एमजी का भी रेशियो क्या होगा, एक और तीन होगा। मान लो इसका रेशियो एक और दो ढाई है, तो इसका भी रेशियो, रिएक्शन और फोर्स का भी रेशियो क्या होगा, एक और ढाई होगा। क्यों? क्योंकि दोनों ट्रायंगल सिमिलर है। सिमिलर ट्रायंगल में साइड्स का रेशियो क्या होता है, सेम होता है। ठीक है, आई बात समझ में? अब इसको हम थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं। क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं। ऊपर ले आते हैं, कहाँ पे ले जाए, कहाँ पे ले जाए, जगह तो बची नहीं, कोई बात नहीं, करते हैं करते हैं, थोड़ा सा संघर्ष होगा, करते हैं, जिंदगी में आए हैं करना तो पड़ेगा। ध्यान दो, छोटा बना रहा हूँ, हाँ, मिनिएचर वर्जन बना रहे हैं। अब बॉल जो है हमारी थोड़ी सी ऊपर हो गई। अभी भी मैं पुली से इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। ठीक है, अभी भी मैं क्या कर रहा हूँ, सेंटर से पुली को कनेक्ट कर रहा हूँ। बॉल मेरी ऊपर चली गई, गेंद मेरी यहाँ आ गई, और तब ये ट्रायंगल इस तरह से चेंज हो गया। ठीक है, क्या हुआ, गेंद मेरी ऊपर आ गई। ठीक है, तो अब इसका फिजिकल ट्रायंगल, ये फिजिकल ट्रायंगल ऐसा दिखेगा, तो ऑब्वियसली फोर्सेस का ट्रायंगल भी ऐसा ही होगा, क्योंकि रिएक्शन इसी के अलोंग लगेगा, एमजी इसी के अलोंग लगेगा, वो फोर्सेस। तो इसका जब फिजिकल ट्रायंगल बनाऊंगा मैं, तो ऐसा बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये सवाल आप लोग कर सकते हैं, it is done, this question is done, ठीक है। तो फिजिकल ट्रायंगल ये दोनों सिमिलर है, ठीक है। मान लो एम जी की वैल्यू 100 न्यूटन, एम जी की वैल्यू कितनी, 100 न्यूटन है। इस लाइन की लंबाई 100 न्यूटन है, इसकी भी लंबाई 100 न्यूटन है। मान लो रिएक्शन की वैल्यू 40 न्यूटन थी फर्स्ट केस। सेकंड केस में क्या होगा, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ठीक है। इसकी लंबाई नहीं बदली, इसकी भी नहीं बदली, इसकी क्या हुई, ये साइड और ये साइड इस ट्रायंगल में रेडियस के बराबर है हेमिस्फीयर के, तो इसकी साइज नहीं बदली, इस ट्रायंगल में इस साइड की साइज नहीं बदली। तो जब यहाँ से यहाँ पे जाएंगे तो इस ट्रायंगल में भी साइज नहीं बदलेगी। आ रही बात समझ में? जब फिजिकली ट्रायंगल और ये ट्रायंगल सेम है, एक साइड बिल्कुल दूसरे के सेम है, दूसरी साइड की सिर्फ डायरेक्शन बदला है, तो ऑब्वियसली फोर्स का भी क्या होगा, सिर्फ डायरेक्शन बदलेगा, साइज चेंज नहीं होगी। यहाँ पे अगर ये 40 न्यूटन था, ये रेडियस 10 थी, यहाँ पे 10 थी, यहाँ पे 40 न्यूटन है, तो यहाँ भी क्या होगा, 40 न्यूटन ही होगा। अरे बात समझ में? क्योंकि यहाँ पे साइड नहीं बदली, यहाँ पे भी साइड नहीं बदलेगी। फोर्स का क्या हुआ, फोर्स जो था पहले मान लो 80 न्यूटन था और इस साइड की लंबाई यहाँ पे मान लो 10 मीटर थी। अब यहाँ पे क्लियरली जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे इस साइड की लंबाई चेंज होगी। भाई आप पहले ये, ये थी आपकी और अब ये है, तो लंबाई तो चेंज होगी। तो 10 मीटर से अगर ये 9 मीटर हो गई, ठीक है, तो ये भी तो 80 न्यूटन से मान लो बेहतर प्रोपोर्शनली चेंज होगा ना। ये कितना हो जाएगा, 80 इंटू नौ बटे दस, ये तो हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। ऑब्वियसली ये भी चेंज होगा क्योंकि वो साइड चेंज हुई है, प्रोपोर्शनल है, वो चेंज हुई है तो ये भी चेंज होगी। एम जी चेंज नहीं हुआ है ना डायरेक्शन में ना किसमें, साइज में, पर हमारा क्या हुआ, आर चेंज हो गया। आर का क्या चेंज हुआ, डायरेक्शन चेंज हुआ। तो इसका मतलब रिएक्शन फोर्स का सिर्फ डायरेक्शन बदलेगा, वो रेडियस के प्रोपोर्शनल है। एम जी जो है किसके प्रोपोर्शनल है, पुली से लेके हेमिस्फीयर के डिस्टेंस के प्रोपोर्शनल है, वो कभी चेंज नहीं हो रहा है, एम जी कभी चेंज नहीं होगा। रिएक्शन फोर्स का सिर्फ डायरेक्शन बदलेगा, वो रेडियस के प्रोपोर्शनल। फोर्स जो है वो रस्सी के लेंथ के प्रोपोर्शनल है, रस्सी की लेंथ इस साइड कम हो रही है, अगर आप खींच रहे हो तो हमारा जो फोर्स जो हम लगा रहे हैं वो भी हमें कम लगाना पड़ेगा। जैसे जैसे चीज़ ऊपर आएगी, ऑब्वियसली हमें समझ में भी आ रहा है, जैसे जैसे चीज़ ऊपर आएगी फोर्स हमें कम लगाने की जरूरत पड़ेगी, पर रिएक्शन फोर्स जो है नहीं बदलेगा। रिएक्शन फोर्स रेडियस के प्रोपोर्शनल है, वो हमेशा वही रहेगा। ठीक है बच्चों, तो काफ़ी टेक्निकल सवाल था। इसमें क्या करना था, इसमें बेसिकली हमें ये नहीं करना था कि भाई अच्छा मैं गलत जगह कीबोर्ड पे बटन दबा, हमें ये नहीं करना था कि भाई बॉडी ली एफबीडी बना लिया, ठीक है, फोर्सेज लिख लिए, हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे हमें थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत थी, तो दिमाग ये लगाने की ज़रूरत थी कि इस पे जो फोर्स लगेंगे, जहाँ भी होगा इस पे जो फोर्स लगेंगे एम जी आर और एफ, ये जो लगेंगे एक क्लोज ट्रायंगल बनाएंगे और वो ट्रायंगल जो है एक फिजिकल ट्रायंगल से बिल्कुल सिमिलर होगा। तो जो प्रोपोर्शनलिटी रहेगी वो वही रहेगी, जैसे जैसे ऊपर जाएगा एम जी वही है, रेडियस के प्रोपोर्शनल था तो ये आर भी वही रहेगा, और हमारा फोर्स जो है वो लेंथ के प्रोपोर्शनल था रस्सी की पुली के लेफ्ट साइड, तो वो जो हो जाएगा क्या हो जाएगा बच्चों, वो छोटा हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर कुछ होगा एफ डिक्रीज आर, नहीं ये नहीं है, R remains unchange, third answer होगा। ठीक है, gravity remains unchange obviously, R remains unchange, और फोर्स जो होगा वो डिक्रीज करेगा, हमें कम फोर्स लगाने की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो ये थोड़ा सा दिमाग लगा के टेक्निकल करने वाला क्वेश्चन था। आई होप ये सवाल आप करें और इस तरह के सवाल आप थोड़ा दिमाग लगाएं, समझें, सीखें और आगे बढ़ें। ठीक है बच्चों, तो अगला सवाल करते हैं। तो कहाँ गया सवाल, गायब हो गया, खत्म हो गया। अच्छा ये तो अगला सवाल एक लाख रुपए के लिए आपकी स्क्रीन पे रहा ये। ठीक है बच्चों, तो ये सवाल पढ़ते हैं। वी हैव टू हेमिस्फेयर्स, दो, पिछली बार एक था, इस बार दो आ गए। ठीक है, कैसे बनाएंगे हम, I don't know. Of radii capital R and small R, small R बड़े आर से छोटा होता है, ऑब्वियसली बात है। They are fixed on a horizontal table touching each other. See figure, figure देख लो भाई। ठीक है, a uniform rod rest on two spheres as shown. एक रॉड जो है यूनिफॉर्म है, ये दोनों स्फीयर पे इस तरह से रखी हुई है। ठीक है, and coefficient of friction between the rod and two spheres is mu. Coefficient of friction हमें दिया गया है। Find the minimum value of ratio R by R. Minimum value निकालनी, मिनिमम वैल्यू कब होगी, जब फ्रिक्शन ऑलमोस्ट लग रहा होगा, फ्रिक्शन जो होगा अपनी लिमिट पे होगा, लिमिटिंग फ्रिक्शन होगा। ठीक है, और for which the rod will not slide. ठीक है, एक लेवल से ज़्यादा जाने पे आर बाय आर के रेशियो ज़्यादा जाने पे रॉड ज़्यादा वर्टिकल हो जाएगी और स्लाइड हो जाएगी। ठीक है, तो बहुत आसान सा सवाल है, पता नहीं क्यों एक लाख का सवाल है। स्टार्ट करते हैं। तो हमें क्या क्या दिया है देख लेते हैं। हमें म्यू दिया है और आर और आर फिगर में मेंशन्ड है। ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मल इधर लगेगा एन वन, यहाँ नॉर्मल इधर लगेगा एन टू, और फ्रिक्शन अपनी लिमिट पे होगा मिनिमम के लिए, तो यहाँ पे फ्रिक्शन ऊपर की ओर लगेगा म्यू एन वन, और यहाँ पे फ्रिक्शन इधर लगेगा म्यू एन टू। ठीक है, उसके अलावा इस पे बॉडी पे जो भी सेंटर ऑफ मास जहाँ भी होगा वहाँ पे लगेगा एम जी। ठीक है बच्चों, तो अब इसकी इक्वेशन लिखते हैं हम। ठीक है, मान लेते हैं रॉड का हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से जो एंगल है वो थीटा है, थीटा हम निकाल लेंगे। ठीक है, चालू करते हैं, एफबीडी बनाया है, थीटा है तो एम जी के कंपोनेंट का नाम आता है M G sine theta, M G cos theta. तो इक्वेशन लिखते हैं, तो इक्वेशन आ गई N one plus N two बराबर एम जी कॉस थीटा।
और mu N one plus mu N two बराबर म्यू म्यू नहीं म्यू नहीं म्यू नहीं, म्यू से म्यू कट जाए। स्लाइड होने से फ्रिक्शन बचा रहा है, स्लाइड कौन करा रहा है, एम जी साइन थीटा। तो हमारे पास इक्वेशन आ गई। अब इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर देते हैं हम, टू बटा एक कर, दो बटा एक करें, हमारे पास आ जाएगा म्यू बराबर N one N one N two N two cut जाएगा, एम जी एम जी कट जाएगा, साइन बटा कॉस टेन थीटा। हाँ ठीक है, आ गया हमारे पास आ गया म्यू बराबर टेन थीटा। फालतू में इतनी मेहनत करी, हमें तो पता ही है म्यू बराबर, जब चीज़ स्लाइड करने वाली होती है तो म्यू बराबर क्या होता है, टेन थीटा होता है। हमने इतना सारा टाइम वेस्ट कर दिया, फालतू में एफबीडी बनाया, सब करा, ये तो याद है हमें, अगर कोई चीज़ जो है स्लाइड करने वाली है तो उस समय म्यू बराबर क्या होता है, टेन थीटा ही तो होता है, ठीक है। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना, दोनों जगह फ्रिक्शन लिमिटिंग होगा, क्योंकि अगर एक जगह लिमिटिंग नहीं है तो क्या होगा, वो स्लाइड करने की कोशिश करेगा और नहीं स्लाइड कर पाएगा जब तक कि फ्रिक्शन बढ़ नहीं जाता। दोनों जगह फ्रिक्शन ऑब्वियसली क्या होगा, लिमिटिंग होगा, ठीक है। और तो म्यू बराबर टेन थीटा हमने निकाल दिया, जो कि हाँ ठीक है, किसी को बताना हो तो हमने म्यू बराबर टेन थीटा निकाला है JEE Challengers की क्लास में, इतना सारा मेहनत करने के बाद, ठीक है। तो अब करे क्या, सवाल एफबीडी बनाया, सॉल्व करी, जो चीज़ निकाली वो हमें चाहिए नहीं, हमें चाहिए था ratio of R by R. तो थीटा पे काम करते हैं, अगर हम थीटा पे काम करें तो हमें ratio of R by R मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं मिटा देता हूँ, ये हमें पता है बाकी सब, तो इसको अच्छा एक पेज पे बना लेते हैं, हाँ बच्चों। तो स्फीयर बनाने हैं, स्फीयर बनाने हमें आते नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम सॉरी हेमिस्फीयर बनाने आते नहीं, हम स्फीयर बनाएंगे। ये बड़का स्फीयर है और एक छुटका स्फीयर भी बना लेते हैं, यहाँ से बनाएंगे तो बड़का हो गया, एक छुटका स्फीयर बना लेते हैं, ये तो छू नहीं रहा, एक छुटका स्फीयर बना लेते हैं, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, बस छू जा, मज़ा नहीं आया यार, थोड़ा सा और, एक और आखिरी अटेम्प्ट, है ना, है ना, है ना, है ना। तो ये हो गया, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन खींच लेते हैं और एक रॉड बना लेते हैं। रॉड का कलर बदल देते हैं, रॉड का क्या कलर ले, सफ़ेद कलर ले, पिंक ले लेते हैं। ये हमारा रॉड है, हम सब इस रॉड के एंगल पे, तब हमें ये एंगल निकालना है, ठीक है बच्चों। तो करते हैं, एंगल निकालते हैं। ज्योमेट्री का सवाल है बेसिकली, म्यू बराबर टेन थीटा तो हमें आता ही था। तो यहाँ से इसको जोड़ें तो ये स्मॉल आर है, यहाँ से इसको जोड़ें कैपिटल आर है। अब हमें थीटा निकालना है, ठीक है। तो क्या करता हूँ मैं, रॉड के पैरेलल एक लाइन खींच देता हूँ, ये लाइन, तो क्या होगा, क्या होगा, मुझे एक राइट एंगल ट्रायंगल मिल जाएगा। राइट एंगल ट्रायंगल मिल जाएगा तो उसके बाद जो है मैं आराम से उसको कर सकता हूँ। ये रॉड चूँकि टेंजेंट है और रेडियस जो है रेडियल डायरेक्शन में है, तो ये एंगल 90 होगा और ये जो है हमारा ये होगा आर प्लस छोटा आर, ये है छोटा आर, ये है बड़ा आर, तो बड़े आर में से छोटा आर घटा देंगे तो ये बचेगा आर माइनस आर, और ये जो एंगल था वो थीटा था, तो यहाँ से हमें साइन थीटा मिल गया। साइन थीटा बराबर बड़ा आर माइनस छोटा आर अपॉन बड़ा आर प्लस छोटा आर। ठीक है, वो तो गया सवाल। अब हमें क्या करना है, करना क्या है, small R by capital R निकालना है। ठीक है, small R by capital R कैसे निकालते, कैसे निकालते बच्चों, स्मॉल आर बाई, इसको कैपिटल आर से डिवाइड कर देते हैं। आर बाई आर को मैं एक वेरिएबल लिख लेता हूँ, आर बाई कैपिटल आर को एक वेरिएबल लिख लेता हूँ। क्या वेरिएबल हूँ, क्या वेरिएबल हूँ, ए एक्सेलरेशन होता है, बी मैग्नेटिक फील्ड होता है, C speed of light, D distance होता है, ई, ई क्या होता है, ई चार्ज होता है ना, हाँ, एफ फ्रिक्शन होता है, कुछ तो बताओ, एन ले लेते, एन ले लेते, N this equals to N. तो इस इक्वेशन को अगर मैं उसे डिवाइड कर दूं तो मुझे मिलेगा one minus N, one minus N बटा वन प्लस एन। ठीक है बच्चों, तो मुझे साइन थीटा मिल गया। अब मेरे को, पर साइन थीटा दिया नहीं था, मेरे को टेन थीटा पता है, तो म्यू बराबर टेन थीटा हो गया। यहाँ से मैं साइन थीटा निकालूंगा, साइन थीटा क्या होगा, म्यू बटा एक, म्यू बटा एक को साइन थीटा में कन्वर्ट करेंगे तो म्यू बटा root one plus mu square. तो म्यू और एन में रिलेशन आ गया, एन है आर बाय आर, तो ये रिलेशन को मैं साइड में ले जाता हूँ। साइड में ले जाके क्या करते हैं, इसको लिखते हैं वन प्लस अरे म्यू स्क्वायर बराबर one minus N upon one plus N. धीरे धीरे प्यार से आराम से करो, कोई जल्दी नहीं है, एडवांस का सवाल है, इज्जत से करो। ठीक है, तो अब इसमें यहाँ पे क्या लगेगा, आई थिंक यहाँ पे जो है कंपोनेंडो डिविडेंडो ऐसी कोई चीज़ होती है जहाँ भी वन प्लस ऐसा होता है। आठवीं में पढ़ा था, बहुत साल हो गए, बट थोड़ा बहुत तो आती है मैथ। हाँ ठीक है, ये हो जाएगा रूट, मैथ्स में मेरे वन प्लस म्यू पूरे नंबर आए थे jee advanced के पेपर में। ठीक है, और physics में दिक्कत आई थी, हालांकि physics मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था। physics में क्या हुआ था कि मैं पहले एक दो सवाल जो है मैंने दिल पे ले लिए थे, हुए नहीं थे, तो आ, आ, फिर क्या हुआ, पेपर छूट गया। मैथ्स में पूरी करके आया था, बट हाँ अब तो physics पढ़ाते हैं तो मैथ्स तुम्हारी इतनी अच्छी है नहीं, बट ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे हो गया root one plus mu square plus mu.
ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमारा आर बाय आर की वैल्यू आ गई, आर बाय आर की वैल्यू आ गई root one plus mu square minus mu upon root one plus mu square plus mu. Componendo dividendo लगाया, ठीक है। तो किया क्या इस सवाल में, हमने सवाल में पूरा एफबीडी बनाया, इक्वेशंस लिखी और सब करके क्या करा, फाइनली ये डिराइव किया कि हमारा जो होता है म्यू जो होता है वो टेन थीटा के बराबर होता है, जो कि हमें ऑलरेडी पता था, ठीक है, कोई बात नहीं, कर लिया। हाँ, अब उसके बाद क्या करना है, अब उसके बाद क्या करना है, अगर हमें small R by capital R और इसमें म्यू में रिलेशन निकालना है जैसा कि ऑप्शंस में दिया है, तो हमें क्या करना होगा, कहीं ना कहीं थीटा निकालना होगा। तो थीटा निकालने के लिए थोड़ी ज्योमेट्री आनी चाहिए, तो हमने कुछ कुछ करा, राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढा, उसकी साइड्स निकाल ली, साइड्स निकालने से हमें साइन थीटा मिल गया। साइन थीटा मिल गया तो साइन थीटा को हमने सोचा टेन थीटा में कन्वर्ट करते हैं, पर उसमें थोड़ी दिक्कत थी, तो हमने कहा कि क्योंकि वो जो एन आर बाय आर वो खुद रूट में चले जाता ना, स्क्वायर में चले जाता, तो उन्होंने कहा उसके बजाय टेन थीटा बराबर म्यू है, तो उसको हम क्या करते हैं कि उसको रूट में कर लेते हैं, एन तो हमें अलग से चाहिए। तो हमने साइन थीटा को mu by root one plus mu square लिख दिया, उसको लिखने के बाद साइन थीटा को बराबर कर दिया, कंपोनेंडो डिविडेंडो नाम की कोई चीज़ है जो हमने लगाई तो हमें मिल गया। तो ये हमारा इस तरह से आंसर आ गया, ठीक है। तो कभी सवाल हो नहीं, कुछ करें आप, मेहनत करें और आखिरी में वही रिजल्ट आए जो कि आपको पता ही था, तो डरना नहीं है, आगे बढ़ेंगे, आगे करेंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, आंसर आएगा, ठीक है बच्चों। सो आई होप ये सवाल आपको समझ में आया होगा, बड़ा ही आसान सा सवाल है। तो अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे दो लाख रुपए के लिए रहा ये, काफ़ी देखते हैं कैसा सवाल है, ठीक है। तो थ्री आइडेंटिकल स्फेरिकल बॉल्स, तीन गेंदें हमारे पास, केप्ट इन इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम का स्टैटिक का सवाल है, इनसाइड है हेमिस्फेरिकल बाउल। तो दो, एक दो स्फेरि, तीन तो स्फेरिकल है और एक बाउल जो है, बाउल, बॉल नहीं है वो बाउल है, बाउल मतलब कटोरा, बॉल मतलब गेंद, ठीक है। तो तीन गेंदें कटोरे में इस तरह से रखी गई है। The angle between line N one, N one हमें आगे बताया गया, and line of N two, if radius of balls and bowl adjusted such that the normal force between B and C approaching to zero is tan inverse root x by y. Stroke आ गया मेरे को तो सवाल पढ़ते पढ़ते। X and y are minimum possible integer, N one, मस्त शांति। सवाल जो है जानबूझ के इसको <clears throat> परेशान करने के लिए, हमें, हमें हरास करने के लिए इस तरह से उल्टे सीधे तरीके से लिखा गया, ठीक है, सही से पढ़ते हैं, ठीक है। Three identical spherical balls kept in equilibrium inside a hemispherical, three identical spherical balls are kept inside a hemispherical bowl, ठीक है। तो तीन गेंदें कटोरे में रखी है, हमें समझ में आ गया। The angle between line of N one, N one is normal between A and B, ठीक है। तो ऑब्वियसली आइडेंटिकल बॉल्स है, तो ए एंड बी के बीच का जो normal होगा वो जो होगा वो कुछ ऐसे जाएगा। ये लाइन है एन वन एन टू के normal की, अरे।
ठीक है, तो ये एन वन एन टू के नॉर्मल की लाइन है, सॉरी ए और बी के नॉर्मल की लाइन है और एन वन लाइन है, ठीक है, and line of N two normal between bowl and B, ठीक है। मान लो बी जो है बाउल यहाँ पे टच कर रहा है, तो यहाँ पे इसकी जो लाइन होगी तो वर्टिकल होगी, कुछ तो बहुत हो गया, अब इट इज डन, ठीक है। तो this is line of N two, ठीक है, angle between lines of N one N two, ठीक है, such that if, uh, if radius of balls and bowl, कटोरे की और गेंद की रेडियस इस तरह से हमने एडजस्ट करी such that normal force between B and C approaching zero. तो बी और सी जो है क्या कर रहे हैं, एक दूसरे पे फोर्स नहीं लगा रहे, एक दूसरे को जस्ट छू रहे हैं, इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं। जैसे आप दीवार के किनारे, आप दीवार के किनारे अगर आप कोई एक ब्लॉक रख दो, ठीक है, किनारे कहाँ रखे, ये ब्लॉक है, ये जो है दीवार से सटा के रख दो, अरे ब्लॉक बन जा, ठीक है। तो जब आप सटा के रखते हो तो दीवार ऑब्वियसली कोई फोर्स नहीं लगाती, ब्लॉक पे ग्रेविटी लग रही है और ग्राउंड से फोर्स लग रहा है, पर दीवार से सटा के रखने पे कोई फोर्स, बस छुए, छू रहे हैं, कोई फोर्स नहीं लगा रहे हैं, इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह से बी और सी जो है, हमने गेंदों की रेडियस, रेडियस त्रिज्या और कटोरे की त्रिज्या इस तरह से एडजस्ट करिए कि बी और सी छूते तो हैं पर इंटरेक्ट नहीं करते हैं। उस केस में एन वन और एन टू के बीच में एंगल, समझ में आ गया, कुछ तो समझ में आया, एंगल निकालना है, and that angle is tan inverse root x plus y, और एक्स प्लस वाई बता दो। कुल मिला के एन वन और एन टू के बीच में एंगल निकालना है सो दैट बी और सी आपस में इंटरेक्ट ना करें। इतना सा सवाल था, उसको पता नहीं कैसे लिखा गया है, ठीक है, पर हम भी करेंगे, कैसे करेंगे भगवान जाने कैसे करेंगे, ठीक है, कर लेंगे यार, कुछ ना कुछ तो करेंगे ना यार, ऐसे थोड़ी होगा कि हमसे सवाल ना हो, ठीक है। क्या करते हैं, क्या करते हैं, कैसे अप्रोच करें भाई, एफबीडी बनाते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, एफबीडी बनाते हैं, अगर किसी से होगा तो हमसे भी होगा। ये तो अगला सवाल आ गया। तो सबसे पहले एफबीडी बनाते हैं भाई, बी पे फोर्स लग रहे हैं दोनों, बी कॉमन एलिमेंट है तो बी पे बी का एफबीडी बनाते हैं। अच्छा हमारे पास सर्कल तो है ना, तो हम सर्कल लेके बी का एफबीडी बनाते हैं। प्यारा सा सुंदर सा, सुंदर काम करना से फ़ायदा होता है, हमेशा नहीं होता, कई बार होता है, क्योंकि चीज़ें विजुअलाइज करनी आसान होती है। पर अब मैं इतना सुंदर काम नहीं कर पाता, बट ठीक है, लड़ेंगे, करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। तो यहाँ पे बी पे हम फोर्स लगा रहे हैं नीचे की ओर, अप्रोचिंग जीरो, मतलब जस्ट छू रहे हैं तो कोई फोर्स नहीं, एम जी। तो ये हम बी पे काम कर रहे हैं, बी पे अगर हम काम करें तो फोर्स लगा रहे हैं एम जी। अब चूंकि, चूंकि बिकॉज ए बी सी के सेंटर जो है एक ट्रायंगल बना रहे हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल बना रहे हैं, तो ये जो इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है जो कि एन वन है, उसका हॉरिजॉन्टल से एंगल साठ डिग्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस पे जो फोर्स लगाता हूँ एन वन, अच्छा इस पे फोर्स एन वन तो नीचे की ओर लगेगा ना, वो ए पे लगेगा, तो एफ बी डी हम ए का नहीं बना रहे बी का बना रहे हैं, तो इसको अंडू कर दूँ, तो बी पे जो एन वन लगेगा वो लगेगा इस लाइन के अलोंग एन वन, ठीक है, और उसका हमारे समतल से, धरातल से, हॉरिजॉन्टल से एंगल साठ डिग्री होगा, ठीक है, साठ, ये एंगल जो है ये एंगल होगा साठ डिग्री, ठीक है, और इसकी लाइन को पीछे खींच देते हैं। अब एन टू बाउल, कटोरा और गेंद के बीच में जो फोर्स लगेगा वो यहाँ पे ऐसा लगेगा, ठीक है। जब सवाल नहीं हुआ तो शिकायत तो नहीं करोगे मेरी, है अलग सर को तो नहीं करोगे, अपने बीच में बात रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे कटोरा जो है, कटोरे और गेंद के बीच में एन टू लग रहा है, ये एंगल थीटा जो है हमसे पूछा गया है, ठीक है। एफ बी डी बना लिया, अब क्या करें, इक्वेशन लिखते हैं, इक्वेशन लिखते हैं, होप करते हैं कि सॉल्व हो जाए, ठीक है, हमारी बेइज्जती ना हो। तो इक्वेशन लिखने से पहले और एफ बी डी बनाने के बाद एक स्टेप आती है बीच में, और वो स्टेप कई बार बहुत इंपॉर्टेंट होती है और उसको आप इग्नोर कर देते हैं। वो स्टेप होती है एक्सिस सिस्टम चूज करना, ठीक है। वो स्टेप क्या होती है बच्चों, वह स्टेप होती है एक्सिस सिस्टम चूज करना। हम क्या करते हैं, हमेशा अपनी धुन में एक्स और वाई एक्सिस ये ले लेते हैं, ठीक है, पर ये गलत है, ठीक, मतलब ये एक्सिस लेना गलत नहीं है, मतलब ये एक्सिस सिस्टम गलत नहीं है, इससे सॉल्व करेंगे, सही से इक्वेशन लिखेंगे, आंसर आएगा, ठीक है, बट इस तरह से हमें नहीं करना चाहिए। ये इक्वेशन सिस्टम लेना हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि हमें कई बार इसमें माइनस वन मिलता है। क्यों मिलता है मैं बताता हूँ, ठीक है बच्चों। अगर आपने हमेशा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्सिस सिस्टम लिया, ठीक है, मान लो आपके सवाल में चार वेरिएबल है, ठीक है, अब वो चार वेरिएबल जो है चारों के चारों एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग नहीं है, ठीक है, चारों के चारों एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के अलोंग नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उन चारों के कंपोनेंट करने पड़ेंगे। आपके पास क्या होगी, हर इक्वेशन में क्या होंगे, आपको चारों वेरिएबल मिलेंगे, सबके कंपोनेंट मिलेंगे, चारों के कंपोनेंट मतलब एक्स में इक्वेशन लिखोगे उसमें चारों वेरिएबल होंगे, वाई में इक्वेशन लिखोगे उसमें चारों वेरिएबल होंगे, सबके कंपोनेंट होंगे, आपकी लीनियर इक्वेशन जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल बनेगी, ठीक है। तो एक्सिस सिस्टम ये चूज कर सकते हो, सही से कर सकते हो। अब बॉडी को कोई मतलब नहीं है, बी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपने क्या एक्सिस सिस्टम चूज किया, क्या आपका ओरिजिन है, कहाँ पे आप बैठे हो, उसका जो है उस पर जो फोर्सेज लग रहे हैं वो कर रहे हैं, उसके आपके एक्सिस सिस्टम से कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। कोई भी एक्सिस सिस्टम लो उससे बी बॉडी को कोई मतलब नहीं, वो हमारा सवाल सॉल्व करने के लिए हमने लिया, हमारी चीज़ समझने के लिए लिया, हम कहाँ बैठ रहे हैं, हम कहाँ ओरिजिन लगा रहे हैं, क्या एक्सिस सिस्टम ले रहे हैं, वो हमारे ऊपर है, ठीक है। <clears throat> तो अगर हमारे ऊपर ही है तो हमें एक्सिस सिस्टम वो लेना चाहिए जिससे हमें फ़ायदा हो, क्योंकि बी को तो कोई मतलब नहीं हमसे, ठीक है। तो हमेशा, और ये एक रूल है जो आप इसको गांठ बांध लो तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। मैं लिख देता हूँ ये रूल धीरे से, प्यार से, बहुत समझ लो। Always always choose axis system such that components of variables are least minimized minimized, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट रूल है कि हमेशा एक्सिस सिस्टम ऐसा लो कि वेरिएबल्स जो है उनके कंपोनेंट आपको कम से कम करने पड़े, और ये जो है बहुत बार माइनस वन और प्लस चार में फर्क महसूस करा देता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्सिस सिस्टम ये ले सकते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। अगर हम ऐसा लेंगे तो हमें एन वन एन टू दोनों के कंपोनेंट कंपोनेंट्स करने पड़ेंगे, ठीक है। तो उससे बेटर एक्सिस सिस्टम ये होता है कि आप एक एक्सिस जो है एन वन या एन टू के अलोंग ले लो, तो उससे क्या होगा, आपको एक वेरिएबल के कम से कम कम से कम एक वेरिएबल के तो कंपोनेंट नहीं करने पड़े, ठीक है। हालांकि there is comfort in taking vertical and horizontal as X and Y, क्योंकि वो हमें आता है, हमने प्रैक्टिस करी है। बट अगर आप एक्सिस सिस्टम कई बार घुमाने से आपके वेरिएबल्स के कंपोनेंट्स कम हो जाते हैं तो घुमा लेना चाहिए, दाग अच्छे हैं, ठीक है। तो थोड़ी सी आपको मेंटल एक्सरसाइज बढ़ जाती है, बट इक्वेशंस आपकी बहुत आसान बनती है, ठीक है। तो ले लें, ले लें, भगवान का नाम ले लें, सॉल्व कर लें, होगा, देखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक्सिस सिस्टम जो है ये मान लो एक्स एक्सिस ले लेता हूँ, एन वन के अलोंग ले लेता हूँ एक एक्सिस, और वाई जो है बच्चों उसके परपेंडिकुलर होगा, ऑब्वियसली ऑर्थोगोनल है हमारा सब कुछ। तो अब उसके बाद क्या करें, उसके बाद एक्स कैसे लिखा है, ऐसे लिखते तो काम, ऐसे कैसे काम चलेगा, हाँ एक्स। उसके बाद क्या करें, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के लोग कंपोनेंट ले, वही जो करते हैं, एबीडी बनाया, एक्सिस सिस्टम लिया। एक्सिस सिस्टम ऐसा लेना चाहिए, काम की चीज़ का एक्सिस सिस्टम ऐसा लेना चाहिए जिसमें हमें वेरिएबल्स के कंपोनेंट कम से कम करने पड़े। तो एक्स के अलोंग हमारे पास क्या है, एन वन, एम जी का कंपोनेंट है ना, एम जी में आता है, एम जी वेरिएबल नहीं है, साठ है तो ये तीस बचा, एम प्लस एम जी कॉस थर्टी, सही है ना, हाँ, इक्वल टू एन टू का कंपोनेंट होगा एन टू कॉस थीटा, ठीक है। अब वाई क्या long, N one, N one free हो गया हमारा, एम जी बचा, एम जी एक कॉस हो गया तो हमें देखने की भी जरूरत नहीं है, दूसरा साइन होगा और इसका एक कॉस हो गया तो उसका दूसरा साइन होगा, होगा ही होगा, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, ठीक है ना, ठीक है। तो ये हमने कर लिया। अब हमारे पास वेरिएबल्स कितने हैं, एन वन, एन टू और थीटा, तीन वेरिएबल है, दो इक्वेशन है। हमने सोचा था हो जाएगा सवाल। क्या है सवाल? सवाल में इसके बीच में हमें वापस देखते हैं, बताना मत नहीं हो तो, हाँ, इसके बीच में कोई फोर्स नहीं है और ए और बी के बीच में फोर्स है, बी और कटोरे के बीच में फोर्स है और ऑब्वियसली सी और कटोरे के बीच में फोर्स है, सिस्टम सिमेट्रिक है। तो बी का एफबीडी बनाया हमने, अच्छे से बनाया, अच्छे से एक्सिस सिस्टम चूज किया, इक्वेशन लिखी, तीन वेरिएबल आ गए दो इक्वेशन में। तो क्या करें, एक और एफबीडी बनाएंगे, फिर भी नहीं होगा तो एक और एफबीडी बनाएंगे, फिर भी नहीं होगा तो भूल जाएंगे ऐसा कोई सवाल था, ठीक है। तो इस बार बी और सी तो एक जैसे काम कर रहे हैं तो एक एफबीडी बना लेते हैं। तो ए पे क्लियरली एन वन लग रहा है सिक्सटी डिग्री पे और ये बी की वजह से लग रहा है। सी भी तो सिमेट्रिक है, आपस में छू रहे हैं पर फोर्स नहीं लगा रहे हैं ना। ये बी है और ये सी है, तो सी भी तो फोर्स लगाएगा और सी भी कितना फोर्स लगाएगा, एन वन ही लगाएगा। भाई सी भी जो है साठ डिग्री पे ही लगा रहा है, सी वाला जो फोर्स लगा रहा है वो भी साठ डिग्री पे लगा रहा है। तो अब ये दोनों, अब ये इन दोनों के ये कंपोनेंट बराबर हैं हॉरिजॉन्टल, तो ऑब्वियसली ये भी एन वन होगा। इस पर एक और फोर्स कौन सा लग रहा है, एम जी। तो इसकी हॉरिजॉन्टल इक्वेशन लिखे हैं तो N one cos sixty equals to N three cos sixty लिखेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ से हमने लिखने की जरूरत नहीं, हमें पता है बी और C by symmetry same force लगा रहा है। तो वर्टिकल फोर्स लिखे हैं तो वर्टिकल फोर्स कितना होगा, two N one sine sixty बराबर एम जी। तो यहाँ से हमारे पास एन वन का जो मान आया है, जो वैल्यू आई है, वो आई है एम जी बटा बटा रूट थ्री, ठीक है। तो कुछ कुछ उम्मीद बनी है, क्यों? क्योंकि हमें एन वन पता पड़ गया। अगर हमें एन वन पता पड़ गया है तो हमारे पास एक वेरिएबल आ गया है। तो हम क्या करते हैं, वापस जाते हैं जहाँ से हम निराश होकर आए थे, एन वन हमें पता पड़ गया है, ये है हमारा एम जी बटा रूट तीन। अब क्या करें, एन टू हटाना है, हमें थीटा चाहिए, पूछा क्या था, थीटा था, तो दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर लेते हैं, दो बटा एक करते हैं क्योंकि साइन थीटा, साइन थीटा बटा कॉस थीटा पसंद है। तो जैसे ही हम इक्वेशन दो बटा इक्वेशन एक करेंगे, हमें दाईं तरफ मिलेगा, जिसे मैं बाईं तरफ ले जा रहा हूँ, टेन थीटा बराबर एम जी साइन थीटा जो होता है एम जी बटा दो बटे एन वन जो है हमारा एम जी बटा रूट थ्री plus M G cos theta जो है हमारा एम जी रूट थ्री बटा दो। यहाँ पे M G M G M G चला गया और दो से दो कट गया और रूट थ्री ऊपर चला गया। तो यहाँ से थोड़ा कर लेना यार, थोड़ा हवा में कर रहे हैं, तुम भी कर पाओगे, पर थोड़ा सा हाँ जितना कर पाओ उतना ही हवा में जाना। हाँ तो यहाँ पे हमारा है रूट थ्री ऊपर चला गया और यहाँ बचा दो प्लस तीन पाँच, दो प्लस तीन पाँच, तो टेन थीटा मेरा आ गया रूट थ्री प्लस फाइव। ठीक है, तो जो सवाल देख के जिसको हम घबरा रहे थे, हम सोच रहे थे कैसे होगा कैसे हुआ, एफ बनाया, एफ बना के इक्वेशन लिखी, नहीं हुआ, एक और एफ बनाया, उसको बना के इक्वेशन लिखी और फिर हो गया। तो हमारा टेन थीटा आ गया रूट थ्री बाई फाइव, तो हमारा थीटा हो गया tan inverse root three by five, हमारा एक्स हो गया तीन और वाई हो गया पाँच, एक्स प्लस वाई जो हमें पूछा गया था वो हो गया आठ। तो हमारा जो सवाल है वो यहाँ पे ख़त्म होता है। ठीक है बच्चों, तो जो एक लाख का सवाल था बड़े आसानी से तो नहीं हुआ बट हो गया। ठीक है, और किया क्या, स्टेप्स वही है, एल्गोरिदम वही है, लो एलिमेंट उठाओ, कोने में ले जाओ, उस पर फोर्स लगाओ, उसकी इक्वेशन लिखो, एक्सिस। एक नई चीज़ हमने जरूर सीखी, एक्सिस सिस्टम ऐसा लेना चाहिए जिसमें वेरिएबल के कंपोनेंट कम से कम हो। तो एन वन के अलोंग हमने इस बार एक्सिस सिस्टम लिया, तो उससे क्या हुआ, हमें सिर्फ एन टू के कंपोनेंट करने पड़े और एन वन के नहीं करने पड़े, और सिर्फ एन टू के करने पड़े, इसलिए हम इक्वेशन को आसानी से डिवाइड कर पाए और एन टू को तुरंत रिमूव कर पाए। उसके बाद भी सवाल नहीं हुआ तो हमने एक एफ बनाया और फिर सवाल हो गया। ठीक है बच्चों, तो अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे इस बार पाँच लाख के लिए करते हैं, पाँच लाख के लिए रहा ये। ठीक है, तो car is moving with speed 108 kilometre per hour, ठीक है, on a large uniform horizontal pavement perpendicularly towards a wall. ठीक है बच्चों, ये सवाल जो है दिमाग मेरा थोड़ा चल नहीं रहा, चलाते हैं दिमाग चलाते हैं। ठीक है, मोड में आके सवाल सॉल्व करते हैं, पाँच लाख की बात है। Car is moving with speed 108 kilometre per hour on a large uniform horizontal pavement, सब कुछ लार्ज यूनिफॉर्म पेवमेंट है, रोड पे नहीं है, परपेंडिकुलरली टुवर्ड्स अ वॉल, ये हमारी दीवार है। ठीक है, टू अवॉइड कॉलिजन, हमें टकराने से बचना है। The driver takes a turn, the driver takes a turn and finally runs the car parallel to the wall with the same speed. Finally runs the car parallel to the wall with the same speed. Coefficient of friction between the tires and the pavement is 0.6, and if the turning process is the fastest one, turning process is the fastest one, कम से कम टाइम में उसको टर्न करना है एंड स्पीड सेम रखनी है, स्पीड जो है फाइनल स्पीड उसकी सेम है, ठीक है। If the turning process is the fastest one on this pavement, check validity of the following statement, ठीक है। क्या स्टेटमेंट्स है? The car follows circular path और पैराबोलिक पाथ, पाथ बताना है। मिनिमम रेडियस ऑफ कर्वेचर, उसके रास्ते की मिनिमम रेडियस बतानी है। अगर मिनिमम रेडियस बोल रहा है तो सर्कुलर नहीं होना चाहिए, बट हाँ let's see. Initial distance of the wall must be greater than minimum distance, उसने दीवार से पूछा है। तो बच्चों ये काफ़ी टेक्निकल सवाल है, ऑब्वियसली कितने का है, पाँच लाख का, दस लाख का है, दस लाख का है, ठीक है। तो इसमें एक कंसेप्ट यूज होता है, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, सीखते हैं वो कंसेप्ट। मान लो हमारे पास एक वेक्टर है, वेक्टर है पी, ठीक है, और इसको हमें चेंज करना है, इसको हमें क्या करना है, चेंज करना है कि वेक्टर पी इधर चला जाए, ठीक है, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों चेंज करना है या एक चेंज करना है, जो भी है, ठीक है। कुल मिला के हमें जो वेक्टर है ये ऐसा दिखता है, उसको हमें ऐसा दिखाना है, ठीक है। तो ऑब्वियसली हमें उसमें वेक्टर पी में एक चेंज ऐड करना पड़ेगा, जिसको हम डेल्टा पी वेक्टर कहते हैं। तो ये हमारा डेल्टा पी वेक्टर होगा, ये हमें गायब हो रही चीज़ है, हाँ, ऐड करना है, ठीक है। अब हमारे पास जो है ये हमें कम से कम टाइम में करना है, हमें क्या करना है, ये कम से कम टाइम में करना है, ठीक है। और हमारी रेट ऑफ चेंज जो है वो फिक्स है, हमारी इस वेक्टर की रेट ऑफ चेंज जो है वो D P by D T जो है उसका मैग्नीट्यूड फिक्स है, this is equals to theta alpha, ठीक है। इसका मैग्नीट्यूड फिक्स है, कि हमारी रेट ऑफ चेंज फिक्स है, हमें किधर भी लगा नहीं सकते, डायरेक्शन हम कुछ भी चूज कर सकते हैं, बट उसका मैग्नीट्यूड क्या है, फिक्स है अल्फा, ठीक है। और हमें कम से कम टाइम में करना है, हमारी बात समझ में। तो अगर एक बॉडी मान लो, मान लो एक बॉडी है वो यहाँ पे है, ओरिजिन ये हमारा यहाँ पे है, ठीक है, उसको यहाँ पे पहुँचना है, ठीक है, उसकी rate of change of position fix है, ठीक है, तो कम से कम समय में पहुँचना है, तो कैसे पहुंचेगा? अगर वो ये पाथ फॉलो करेगा तब पहुंचेगा, या ये पाथ फॉलो करेगा तब पहुंचेगा, ये पाथ फॉलो करेगा, ये पाथ फॉलो करेगा। अब उसके चलने की स्पीड फिक्स है, स्पीड उसकी फिक्स है, उसको यहाँ पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना है, स्पीड उसकी फिक्स है, क्या है मतलब कोई भी रास्ता वो ले सकता है, तो कौन से रास्ते में सबसे ज़्यादा फायदा है, कम से कम समय में पहुंचना है, तो ऑब्वियसली वो सीधे सीधे यहाँ पे आएगा।
ठीक है। तो वेक्टर्स क्या होते हैं? वेक्टर्स बेसिकली बच्चों क्या होते हैं, ओरिजिन से एक ऑब्जर्वर है, वेक्टर्स इज बेसिकली आपका दूरी और डायरेक्शन, ठीक है। तो जो अगर आप मैं बताऊं कि मेरा यहाँ से घर जो है यहाँ से पाँच किलोमीटर दूर है, तो आपको आइडिया है कि मेरा घर यहाँ से पाँच किलोमीटर दूर है, वो आप रेडियस बना सकते हो, पर उस रेडियस में कौन सा पॉइंट है वो आपको नहीं पता। पर मैं आपको कहूँ मेरा घर यहाँ से पाँच किलोमीटर दूर है, twenty degree north of east, ठीक है, तो आप एग्जैक्टली वो पॉइंट बता सकते हो जहाँ पे मेरा घर है, ठीक है। तो vector is nothing but magnitude and direction, ठीक है। तो अगर ये वेक्टर चेंज हो रहा है, ए से बी तक जा रहा है, तो उसकी जो है बात क्या है कि अगर उसको जाना है तो अगर कहीं से भी जा सकता है, सब जगह उसकी स्पीड सेम है, हर रास्ते में उसकी स्पीड सेम है, तो सीधे सीधे जाने में फ़ायदा है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे बेसिकली अगर हमारे पास एक वेक्टर है, इसको मिटा दें क्या, हाँ, तो अगर हमारे पास एक वेक्टर है, उसकी रेट ऑफ चेंज फिक्स है, ठीक है, उसकी रेट ऑफ चेंज जो है फिक्स है, डायरेक्शन फिक्स नहीं है। अगर वेक्टर जो है हमें यहाँ पे इनिशियल, ये हमारा इनिशियल वेक्टर से हमें ये फाइनल वेक्टर पे जाना है, ठीक है, और हमारी रेट ऑफ जो है चेंज फिक्स है वेक्टर की, तो ऑब्वियसली हमें जो है सीधे सीधे जो है इनिशियल वेक्टर से फाइनल वेक्टर में ही पॉइंट करेंगे, तभी जो होगा कम से कम टाइम में वेक्टर चेंज हो पाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये काम की चीज़ ये है कि if you want to change a vector and और rate of change has fix magnitude, तो जो होगा हमारा चेंज के अलोंग रेट ऑफ चेंज डालेंगे तभी हम मिनिमम टाइम में कर पाएंगे। तो इस सवाल में इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है, ध्यान से सुनो, हाँ ध्यान से सुनना, क्या कॉन्टेक्स्ट है कि ये हमारी इनिशियल वेलोसिटी है v perpendicular to the wall, यहाँ कहीं दीवार थी, और ये हमारी फाइनल वेलोसिटी है, उसका भी मैग्नीट्यूड है v, दीवार के पैरेलल नीचे की ओर मुड़ा, ऊपर की ओर मुड़ा भी मान सकते हैं, मैंने नीचे की ओर मुड़ा, I don't know कि ऊपर की ओर मार सकते, मान लेते हैं यार, कुल मिला के दीवार के पैरेलल है ना, तो ऊपर या नीचे। तो ऑब्वियसली मेरा ये जो है टोटल चेंज है, डेल्टा वी वेक्टर, ये चेंज हमें देना है, ठीक है। अब मेरी रेट ऑफ चेंज फिक्स है, मुझे क्या कहा गया है, मेरा जो है मेरा फ्रिक्शन 0.6 है, तो मेरा जो त्वरण है, मेरा जो एक्सेलरेशन है वो क्या होगा, वो होगा म्यू जी। धीरे धीरे अच्छे से लिखो, हाँ बहुत अच्छे से। एक्सेलरेशन होगा म्यू जी, वो होगा सिक्स मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो मेरी जो एक्सेलरेशन फिक्स है, तो एक्सेलरेशन किस डायरेक्शन में होना चाहिए, एक्सेलरेशन किस डायरेक्शन में होना चाहिए, एक्सेलरेशन डेल्टा वी के डायरेक्शन में ही होना चाहिए। तो क्या होगा मेरी वेलोसिटी वेक्टर का, मेरा वेलोसिटी वेक्टर जो है धीरे धीरे घूम जाएगा, मेरा देश बदल जाएगा और ऐसे घूमेगा, ठीक है। डेल्टा वी है, शुरू में डेल्टा वी इतना सा होगा तो तुम्हारा वेलोसिटी ये होगा, फिर डेल्टा वी बढ़ के इधर हो जाएगा, फिर इतना हो जाएगा, तो इस तरह से मेरा वेलोसिटी वेक्टर घूमेगा। तो एक्सिलरेशन जो है, एक्सिलरेशन का डायरेक्शन फिक्स होना जरूरी है, और फिक्स किसके अलॉन्ग होना जरूरी है, डेल्टा वी के। ये हमारा अगर इनिशियल वेलोसिटी है, ये हमारा फाइनल वेलोसिटी है, तो ये हमारा जो है डेल्टा वी है, और हमारा एक्सिलरेशन भी इसी डायरेक्शन में, और एक्सिलरेशन का डायरेक्शन जो है फिक्स है, एक्सिलरेशन का डायरेक्शन फिक्स है। तो अगर एक्सिलरेशन का डायरेक्शन फिक्स है और वो वेलोसिटी के पैरेलल या एंटी पैरेलल नहीं है, वेलोसिटी का अलाइंड नहीं है, तो मोशन क्या होता है, ये सब बराबर है ना, तो एंगल 45 हो गया, ये एक्सेलरेशन का डायरेक्शन है, ये 135 है, ठीक। तो जब एक्सेलरेशन का डायरेक्शन फिक्स है और वेलोसिटी के अलोंग नहीं है तो हमारा मोशन कैसा होता है, पैराबोलिक होता है। हमारा मोशन कैसा होता है, पैराबोलिक होता है। कब होता है parabolic motion? Parabola, para, parabolic, parabolic, ठीक है। हमारा मोशन प्रोजेक्टाइल पैराबोलिक कब होता है, जब एक्सेलरेशन का डायरेक्शन फिक्स है और वो वेलोसिटी के अलोंग नहीं। वेलोसिटी के अलोंग है तो क्या होगा, मोशन स्ट्रेट लाइन मोशन होगा, पर वेलोसिटी के साथ एंगल पे है तो हमारा मोशन क्या होगा, पैराबोलिक। तो आई बिलीव ये टेक्निकल सवाल जो है हमारा हो गया, हमारा हो गया। तो car follows a circular path, no, it follows a parabolic path. और भी ऑप्शन है, minimum radius of curvature, minimum radius of curvature. अब यार इतनी मैथ्स तो नहीं आती, पैराबोला की रेडियस ऑफ कर्वेचर तो पढ़ा नहीं है मैंने, ठीक है, पर physics आती है, ठीक है। जब भी कोई बोलता है पैराबोला, मुझे सुनाई क्या देता है, प्रोजेक्टाइल। physics का टीचर हूँ ना, मैथ्स कभी बहुत अच्छी थी मेरी, अभी भी अच्छी है पर इतनी अच्छी नहीं है। जब भी कोई बोलता है पैराबोला, मुझे क्या सुनाई देता है, प्रोजेक्टाइल, ठीक है। तो प्रोजेक्टाइल से ले जाते हैं। प्रोजेक्टाइल पे अगर हम जाएं तो प्रोजेक्टाइल पे मिनिमम रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होती है, यहाँ पे होती है, और इस समय हमारी वेलोसिटी होती है वी कॉस थीटा, और ये होता है जी, और हमारा आर ओ सी मिनिमम जब होता है, अगर आपको ये याद है तो उसको हम शायद यूज़ कर सकेंगे। तो हमारा मिनिमम होती है V square cos square theta divide by g. तो इस सवाल में, इस सवाल में हमारे पास क्या है, वी और ए एस है, ठीक है। तो ये अभी प्रोजेक्टाइल जैसा नहीं दिख रहा क्योंकि ए जो है एक एंगल पे है, इस साइड है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको घुमा देता हूँ, किसी को बताएंगे नहीं, चुपके से घुमा देंगे, किसी को पता नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको हल्का सा घुमा दिया, ये मेरा वी है, ये ए है, और ये एंगल 45 है, ठीक है। ए का डायरेक्शन फिक्स है, इसका मोशन जो होगा कुछ ऐसा होगा, और इसकी मिनिमम रेडियस ऑफ कर्वेचर इस पॉइंट पे होगी और वो कितनी होगी, R O C is going to be V square cos square theta. क्या स्पीड थी उसकी, क्या स्पीड थी, स्पीड भी दी थी ना, नहीं तो कैसे करेंगे। स्पीड थी 108, 108 तो बहुत ज़्यादा हो गई यार, अच्छा किलोमीटर पर आ रहा है, तो 108 होता है अठारह पंजे नब्बे, छः, छः इंटू पाँच, पाँच बटे अठारह से गुणा करते ना, तो आई थिंक फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे, हिंदी मीडियम से था मैं कभी, हाँ, तो, अ, गुणा करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, so what will we get, we will get 30। तो v equals to 30 metre per second, initial u ले लेते हैं उसको, एक ही बात है, ठीक है, v लिया है हर जगह तो v ले लेते हैं, बट हाँ हमें पता है। और acceleration is basically 6 metre per second square. तो R O C minimum is basically, uh, v square cos square theta, तो 30 into 30 into cos 45 square is 1 by 2 divided by acceleration which is 6. So this is 5 into 15, I am getting 75. Hindi medium से बोला तो फिर इंग्लिश में बात करना। तो मेरे को रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम की वैल्यू क्या मिली, मैंने पैराबोला से कंपेयर किया, पैराबोला को सॉरी प्रोजेक्टाइल से कंप्लेन कंपेयर किया, ठीक है। तो जो आता है उसी पे लगे रहो, उसी पे लगे रहो, उसी पे लगे रहो, ठीक है, आएगा। अब जैसे यहाँ पे सवाल में क्या था, इसने कहा था पैराबोला है, मिनिमम रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालनी। पैराबोला की मिनिमम रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालनी कहाँ आती है यार, किसको आती है, मुझे तो नहीं आती है, ठीक है। और ये वाला पैराबोला तो अजीब सा है, ये तो पैराबोला जो है ये इस तरह से रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जैसा है, यहाँ चालू हो रहा है, यहाँ खत्म हो रहा है, ठीक है। या पहले भाई, पहले इसकी स्पीड इधर थी, फिर अब इसकी स्पीड इधर है, तो ये पैराबोला तो और खतरनाक, कहाँ निकालेंगे इसमें मीडियम रेडियस ऑफ कर्वेचर, यहाँ पे कहीं होगी। तो मैंने कहा कि भाई यार हमें क्या आता है, हमें प्रोजेक्टाइल आता है, प्रोजेक्टाइल में रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम आती है, हाँ आती है, कभी पड़ी थी, तो इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। अब एक्सेलरेशन उसका इधर था, वेलोसिटी इधर थी, थोड़ा सा घुमा दिया, चीटिंग कर ली, किसी को पता थोड़ी पड़ा, तो उसको सिचुएशन को कंपेयर कर लेते हैं। तो ये फिजिकल सिचुएशन और ये फिजिकल सिचुएशन कंप्लीटली डिफरेंट है। ऑब्वियसली एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, बट ये सिचुएशन एक हवा में उड़ने वाले, उड़ने वाले नहीं, फ्री फॉल करने वाले बॉडी की है, और ये सिचुएशन एक कार की है, they are completely different. But अगर इक्वेशन सेम बनती है तो मैथ्स को कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर इक्वेशन सेम बनती है तो मैथ्स को कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम आएगा, ठीक है। दोनों में प्रो-, हमें पैराबोला मिल रहा है, तो प्रोजेक्टाइल की जो लर्निंग है उसको मैंने यहाँ पे चिपका दी। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे रेडियस ऑफ कर्वेचर मिनिमम है तो इसकी भी यहाँ मिनिमम होगी। थोड़ा सा घुमा दिया, ऑब्वियसली आंसर सेम आएगा, तो हमारी रेडियस ऑफ कर्वेचर 75 आ गई। अब क्या करना है, minimum radius of curvature is 75, done.
Initial distance of the wall, अरे यार ये सवाल ख़त्म ही नहीं होता। इनिशियल वाल से दूरी हमें निकालनी है, ठीक है, एक और पेज बनाते हैं, ठीक है। तो फाइनली वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी के क्या है, परपेंडिकुलर है। फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो जब आप एक प्रोजेक्टाइल फेंकते हो इनिशियल वेलोसिटी यू से एंगल थीटा पे, तो इसकी वेलोसिटी कहीं पे जाके परपेंडिकुलर हो जाती है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये सवाल आपने करा होगा प्रोजेक्टाइल में होपफुली, और नहीं किया तो आपको आना चाहिए। हालांकि इस सवाल को करने की जरूरत नहीं, पर इससे थोड़ा आसान हो जाता है। तो ये जो है परपेंडिकुलर हो जाती है, तो कितनी देर में होती है, इसमें आपको करने के कई तरीके हैं। वेलोसिटी वेक्टर लिख के फिर u dot v equals to zero कर लो, ठीक है। और भी कई तरीके हैं, पर एक तरीका जो है वो स्टैंड आउट करता है, वो ये तरीका है कि आप वेलोसिटी के कंपोनेंट करने के बजाय आप, ये क्या बदतमीजी है, वेलोसिटी के कंपोनेंट करने के बजाय आप क्या करो, एक्सेलरेशन के पर कंपोनेंट कर लो। तो g angle theta theta 90 minus theta है, एक्सेलरेशन कंपोनेंट जी साइन थीटा और जी कॉस थीटा। आप अपना एक्सिस सिस्टम जो कि मैं कह रहा था ऐसा रखो, मान लो एक्स एक्सिस है वाई एक्सिस है, ठीक है, कि आप वेलोसिटी के अलोंग एक्सिस सिस्टम ले लो, तो उससे क्या होगा, इनिशियल वेलोसिटी के अगर अलोंग आप ले लोगे तो आपको वेलोसिटी पता है, आपको एक्सेलरेशन पता है, तो ऑब्वियसली आपको पता है कि ये मोशन कब रुकता है। अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन अपोजिट है, you know that when this motion will stop. तो मोशन जो है कब रुकता है, टी स्टॉप जो होता है इसमें होता है हमारा यू बाई ए, ठीक है। तब यहाँ पे एक्स एक्सिस के अलोंग इसका मोशन रुक जाएगा कितनी देर में, u by g sine theta. Y axis के अलोंग इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है पर एक्सेलरेशन जी कॉस थीटा है, तो वाई एक्सिस के अलोंग इसकी वेलोसिटी हो जाएगी g cos theta into t. तो ये जो हमारी वेलोसिटी होगी ये कंप्लीटली वाई एक्सिस के अलोंग होगी, इसकी वैल्यू होगी g cos theta into t और हमारी टी की वैल्यू है u by g sine theta, ठीक है। आ रही बात समझ में? तो हमें ये पता है कि कितनी देर में रुक जाएगा, तो हमें पता है कि कितनी देर में वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो जाएगी, और कैसे निकाला हमने, एक्सीलरेशन के कंपोनेंट करें, ठीक है। अगर हम ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस लेते हैं तो हमें ये पता है कि कितनी देर पे जाके एक्स एक्सिस में रुकेगा, ठीक है। जब आपकी वेलोसिटी और एक्सीलरेशन ऐसा होता है तो आपको ये भी पता होता है कितनी देर में रुकेगा। कैसे निकालते हैं, v square equal to u square plus two s, v की वैल्यू जीरो रखते हैं। आपका जो डिस्प्लेसमेंट है, स्टॉपिंग डिस्टेंस जो होता है, ये आपको याद होना चाहिए, वो होता है u square by two a.
तो एक्स एक्सिस के अलोंग इसका मोशन होगा u square by two a, रुकने से पहले इसका मोशन होगा u square by two a, ठीक है। तो हमारे सवाल की ओर जाते हैं, हमारे सवाल की ओर जाते हैं। इनिशियली इधर चल रहा है यू वेलोसिटी से, ये इसका एक्सेलरेशन है ए, ठीक है। और ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू होती है जी साइन थीटा, ठीक है, तो जी। तो यहाँ पे इसका जो कंपोनेंट करेंगे वो हो जाएगा ए बाय रूट, इसका एक्सेलरेशन। अगर हम यहाँ पे ये एक्स एक्सिस ले लें, फिर वाई एक्सिस ले लें, तो इसका एक्स एक्सिस के अलोंग मोशन रुक जाएगा। कितनी देर में रुकेगा, stopping distance d equals to u square by a by root two. तो अगर हमें टर्न करना है तो इतनी दूरी तो हमें चाहिए, नहीं तो हम एक्स एक्सिस के अलोंग मोशन रोक ही नहीं पाएंगे। और हमारा ये दूरी जो कितनी है, कितना निकाला था हमने, तीस निकाली थी ना स्पीड, छः पंजे तीस, तीस इंटू तीस बटा बटे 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 ए, ए क्या था, ए था हमारा छः, छः और यहाँ पे चला गया रूट टू, तो छः पंजे तीस, ठीक है, पाँच, तो डेढ़ सौ रूट टू आ रहा है। अच्छा टू ए होता है, यहाँ पे टू आ जाएगा, तो डेढ़ सौ बटा दो, पचहत्तर रूट टू, तो seventy five root two metre, ठीक है। This is the minimum distance required to turn the car, ठीक है बच्चों। तो क्या देख लेते हैं option, initial distance of the wall must be greater than seventy five root two. तो इनिशियल डिस्टेंस क्या होना चाहिए, सेवेंटी फाइव रूट टू कम से कम होना चाहिए, ठीक है। तो क्या था सवाल, सवाल जो था इसको एक बार एनालाइज करते हैं पूरा, ठीक है। सवाल ये था कि एक पार्टिकल इधर जा रहा है, इसको दीवार से टकराने से रुकना है, ठीक है। ना सिर्फ रुकना है, उसको बेसिकली टर्न भी करना है। ये उसकी इनिशियल वेलोसिटी थी, हम चाहते हैं फाइनल वेलोसिटी उसकी दीवार के अलोंग हो, ठीक है, और कम से कम टाइम में करना है, और उसका एक्सेलरेशन फिक्स है, एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड फिक्स है ए, ठीक है। तो ये हमारा इनिशियल वेक्टर है, ये हमारा फाइनल वेक्टर है, ये हमारा डेल्टा we है। तो क्लियरली जब भी एक वेक्टर को अपना डायरेक्शन मैग्नीट्यूड चेंज करना होता है तो उसका जो डेल्टा we होता है उसकी रेट ऑफ चेंज उसके अलोंग होगी, तो मिनिमम टाइम में होगा। तो क्लियरली हमारा एक्सेलरेशन जो होगा इसके अलोंग होगा और एक्सेलरेशन जो होगा फिक्स होगा, तो डायरेक्शन भी फिक्स होगा और उसका मैग्नीट्यूड भी फिक्स होगा। इधर ही चलेगा तभी तो जल्दी से जल्दी वो कर पाएगा। तो यहाँ से हमने निकाल लिया कि उसका एक्सेलरेशन का डायरेक्शन ये होगा और एक्सेलरेशन वेलोसिटी के बीच में non zero one eighty degree angle है, तो ये होगा पैराबोला। तो हमने इस तरह से इसका फर्स्ट पार्ट कर लिया। अब दूसरा पार्ट ये था, हमसे क्या पूछा गया था कि इसकी मिनिमम रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी, ठीक है। अब पैराबोला हमने निकाल लिया और पैराबोला जो हमें इतना ही आता है कि एक प्रोजेक्टाइल एक पैराबोला होता है। तो हम प्रोजेक्टाइल के चैप्टर में वापस जाके हमने ये रियलाइज़ किया मिनिमम रेडियस ऊपर वाले पॉइंट पे होती है और इसकी वैल्यू होती है u square cos square theta divide by acceleration, ठीक है। तो यहाँ पे ये u थी और ये एक्सेलरेशन था हमारा g, इसको ये ले लेते हैं। तो यहाँ पे भी इनके बीच में इसको हमने थोड़ा सा घुमा लिया, एक्सेलरेशन वर्टिकल घुमाने से कोई फ़र्क पड़ा? ऑब्वियसली कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इट्स जस्ट दैट कि हम जो है उसको कंपेयर कर पाए। यहाँ भी हमने निकाल लिया minimum R O C is basically V square cos square theta, ये एंगल थीटा था, फिर वो 45 था, cos square theta by A. अब हमसे कहा गया था कि भैया अभी ख़त्म नहीं हुई कहानी, अभी बताओ दीवार से कम से कम कितना दूर होना चाहिए हमें। तो हमने ये देखा कि दीवार से कम से कम कितना दूर होना चाहिए जब भाई इसका मोशन एक्स में बंद हो जाए, मोशन एक्स में बंद हो जाए। अब हमें पता है कि मोशन एक्स में बंद होना है, एक्सेलरेशन इधर है, एक्सेलरेशन का हमने कंपोनेंट कर लिया, एक्स में मोशन बंद होने के लिए मिनिमम डिस्टेंस, स्टॉपिंग डिस्टेंस जो होता है वो होता है वी स्क्वायर, मान लो ये कंपोनेंट, ये एंगल थीटा ले लेते हैं, divide by two A cos theta, ठीक है। अब उसमें मैं प्रोजेक्टाइल में चले गए तो प्रोजेक्टाइल में मैंने वो भी समझा दिया कि मिनिमम टाइम क्या होता है, क्यों होता है, और एक सवाल एक्स्ट्रा करा दिया, बोनस करा दिया तुम्हें, ताकि तुम ये भी सीख जाओ अगर तुम्हें नहीं आता तो, कि स्टॉपिंग टाइम जो होता है हम एक्सेस घुमा के इस तरह से निकाल सकते हैं। आ, कितना निकाला था हमने, U by G sine theta, और इस समय इसका इस लाइन की और इस पॉइंट की जो दूरी होती है वो होती है U square by two G sine theta, ठीक है। हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं थी, बट ठीक है, जब आप अच्छा सवाल करते हो तो कुछ चीज़ें जो होती है जो उनकी आपको ज़रूरत फाइनली नहीं पड़ती है, बट वो भी हमें करना चाहिए, that is part of the process of solving the question, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी इधर थी, एक्सेलरेशन इधर था, तो इसका मोशन पूरी तरह से एक्स एक्सिस के दीवार के परपेंडिकुलर स्टॉप होने में इसको जो दूरी लगेगी वो लगेगी V square by two A cos theta, और तब तक ये एक्सेलरेशन इसकी वेलोसिटी इधर कर चुका होगा। तो इतनी दूरी हमें कम से कम दीवार से चाहिए, उसका आंसर निकाल लिया सेवेंटी फाइव रूट टू। तो ये थोड़ा सा टेक्निकल सवाल था, इसमें हमें एक नई चीज़ सीखी कि अगर वेक्टर का डायरेक्शन चेंज करना है, रेट ऑफ चेंज का मैग्नीट्यूड फिक्स है, तो डेल्टा वी के अलोंग अगर वो होगा तो मिनिमम टाइम में होगा, और जो होगा इस तरह से इसका मोशन हमने फिर रियलाइज़ किया, व्यू रे के बीच में एंगल जो है इनिशियल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का एंगल फिक्स है और इनिशियल वेलोसिटी का एंगल उसके साथ नहीं है, तो मोशन होगा पैराबोला। पैराबोला का प्रोजेक्टाइल के इक्वल किया और हमने यहाँ पे तीन चार ऑप्शन निकाल लिए, ठीक है। तो आई होप कि ये सवाल आपके टाइम का वर्थ था, आपने कुछ सीखा और आपने कुछ समझा और इस तरह के सवाल आए और जो कंसेप्ट की कंसेप्ट जो मैं बता रहा हूँ उसको आप यूज़ कर पाए कहीं ना कहीं और आप अच्छा करें।
ठीक है बच्चों, तो अगली बार हम और अच्छे सवाल लेके आएंगे और आपको सिखाएंगे और इससे बढ़िया करेंगे। तो इसी तरह से आप देखते रहें, अच्छे सवाल करते रहें और आगे बढ़ते रहें। अलख सर का काफ़ी समय से ये था मन कि हम एक jee advanced के लिए अलग से चैनल, अलग से एक बैच लॉन्च करें। ठीक है, वो कहते थे कि भाई हमारे पास इतने टैलेंटेड टीचर्स हैं, इतने टैलेंटेड बच्चे हैं, तो हमें इसके लिए कुछ करना चाहिए। तो लोग उन्हें कहते थे कि सर इतना फ़ायदा नहीं होगा, इतने व्यूज़ नहीं आएंगे, इतना उसका पिकअप नहीं होगा, क्योंकि jee advanced का जो है नंबर काफ़ी छोटा होता है। पर अलख सर कहते थे नहीं, कुछ बच्चों का फ़ायदा होगा, अगर कुछ बच्चों का भी फ़ायदा होगा तो pw का फ़ायदा होगा, मुझे ये करना है। ठीक है, तो I hope कि उनकी जो ये इनिशिएटिव है उसका पूरा फ़ायदा उठाएं और अच्छे से अच्छा रिजल्ट लेके आएँ। चलिए बच्चे, thank you.